हेलो, यस बेटा प्लीज़ बताओ, आवाज़ आ रही है आपको? हेलो, हाँ हाँ, हम्म हम्म, यस बेटा प्लीज़ बताओ, आवाज़ आ रही है आपको? Well, so good evening to all of you. Good evening, good evening, good evening to all of you. I hope आपको आवाज़ क्लियर आ रही होगी। Very good. Uh, RV is connected. Then Manya, very good, very good बेटा, very good. Just a minute, huh? Just a minute. चलिए चलिए, आवाज़ क्लियर आ रही है? Very good. तो यस, uh, कल मैंने लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो जो है इंट्रोडक्शन लेक्चर, वो लेक्चर मैंने यहाँ पे uh, जिसमें आपको पूरी जानकारी दी थी। लेकिन दोस्तों मैं फिर से आपको एक जानकारी यहाँ देना चाहूँगा। uh, पहले पाँच मिनट ध्यान से मुझे सुन लो और उसके बाद में हम जो है यहाँ पे हमारा सेशन स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी कल भी बात हुई थी और फिर से मैं ओके ये बात कहना चाहूँगा, पर पहले सेशन की शुरुआत करते हैं। तो good evening to all of you. एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करने। तो इस बार कहिए, इस बार मेरे साथ टैक्सेशन में अस्सी पार।
चलिए दोस्तों, मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, जो भी स्टूडेंट अभी कनेक्ट हुए हैं इस लेक्चर के लिए, देखो आप सभी को पता है कि vsmartacademy में हमारी बैचेस जो स्टार्ट हुई है वो फिफ्टींथ ऑफ फेब में फेब से फर्स्ट ग्रुप के क्लासेस स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें मॉर्निंग टाइम में आपका डीटी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। और हमारा जीएसटी स्टार्ट होगा इनकम टैक्स कंप्लीट होने के बाद, यानी आपका income tax around thirty first, okay, आपका इनकम टैक्स जो है अराउंड यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च के आसपास कंप्लीट हो जाएगा और फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में जो है आपका जीएसटी स्टार्ट होगा, जो हमारी normal face to face batch होगी प्रेस्टीज पॉइंट पे, जिसको ऑनलाइन स्ट्रीमिंग किया जाएगा, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन आ, यहाँ पे अगर कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ अर्ली बैच कंप्लीट करना है, कुछ स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट आई और स्पेशली कुछ स्टूडेंट्स को अर्ली बैच कंप्लीट करना है, तो जैसे मैंने एक वीडियो डाला था कि हम बैच स्टार्ट करने वाले ट्वेंटी फेब से, ओके, जिसे मैं लाइव गाइडेड बैच करूँगा कहूँगा। तो जो स्टूडेंट अर्ली बैच कंप्लीट करना चाहते हैं उनके कुछ डेमो लेक्चर्स आज से स्टार्ट हो रहे हैं और 20 तारीख तक ये डेमो लेक्चर्स कंटिन्यू हो गए और उसके बाद में ही लेक्चर्स कंटिन्यूटी में आगे बढ़ेंगे। तो ये जो यहाँ पे आज आप लेक्चर वन में देख रहे हो, ये उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको डीटी भी कंप्लीट करना है, अर्ली जीएसटी कंप्लीट करना है। वो स्टूडेंट जो अब डीटी के बाद जीएसटी करना चाहते हैं तो उनको अप्रैल बैच तो मिलेगा ही, उनको कोई दिक्कत नहीं, उनको अप्रैल बैच अलॉट कर दिया जाएगा। और यहाँ पे अगर आप फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में करोगे तो मेरा दो दिन पहले, बैच स्टार्ट होने के दो दिन पहले यूट्यूब पे वीडियो आएगा और आपको सारे लेक्चर्स आपकी स्ट्रीम की, आपके कौन से सॉफ्टवेयर में दिखने वाला है, ये एक कंप्लीट वीडियो आएगा जो आपको यहाँ पे गाइड करेगा और वो लेक्चर्स आपको अलोकेट कर दिए जाएंगे। डन। नाउ यहाँ पे ये जो अभी डेमो लेक्चर्स चालू है, ये जो डेमो लेक्चर्स है कंटिन्यूटी में लाइव गाइडेड बैच हम स्टार्ट कर रहे हैं for early completion of GST, जो स्टूडेंट अर्ली कंप्लीट करना चाहते हैं। इसमें जो है आपने ये कोर्स बाय किया होगा हमारे वेबसाइट्स पे या फिर अदर हमारे एसोसिएटेड चैनल पार्टनर से। तो दोस्तों यहाँ पे आ, आपके लॉगिन में ये लाइव गाइडेड बैच का ऑलरेडी लेक्चर्स जो है ऑप्शन दे दिया है, जो आप ऐप में लाइव स्ट्रीमिंग में भी देख सकते हो और इसका हंड्रेड परसेंट बैकअप आपके इसमें आ, आपके लॉगिन में दे दिया जाएगा। तो ये जो है ये बैच यहाँ पे अभी मेरी एग्जिस्टिंग बैच कंप्लीट हुई फिफ्थ ऑफ फेब को, तो वो बैच इसमें यहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग में डेली बेसिस पे चलाई जाएगी।
तो ये जो लाइव स्ट्रीमिंग में बैच एग्जिस्टिंग बैच ही होगी जो लाइव स्ट्रीमिंग में चलाई जाएगी, पर इसे स्पेशल गाइडेड बैच हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वीकली एक दो बार मैं ओके लेक्चर के साथ आपसे कनेक्ट होगा, आपके डाउट सॉल्विंग और आपको लेक्चर से रिलेटेड कंटिन्यूअस गाइड करते रहूंगा, तो इसलिए हम इसको लाइव गाइडेड बैच कर रहे हैं। तो अब आपका सवाल होगा कि सर जो एग्जिस्टिंग लेक्चर आप इसमें हमें बताओगे फॉर नवंबर 24 एग्जामिनेशन, जो अभी मेरा बैच जस्ट रिसेंटली खत्म हुआ फॉर फिफ्थ ऑफ फेब को, तो सर ये लेक्चर में अगर जो अमेंडमेंट्स है क्या सारी अमेंडमेंट्स कवर होगी? सबसे पहले तो आपको कह दूं कि अभी जो इंटरिम बजट आया है उसमें कोई भी अमेंडमेंट्स नहीं है और नवंबर 24 एग्जामिनेशन के लिए जो है आपको फाइनेंस एक्ट 2023 अप्लीकेबल है, जो ओके यहाँ पे एग्जिस्टिंग बैच में मैंने पूरा कवर किया है। हार्डली अगर एक दो अमेंडमेंट्स आती है तो वो एक दो अमेंडमेंट्स मैं इस बैच में कवर कर लूंगा जो हमारी लाइव गाइडेड बैच होगी। नाउ दोनों बैच का मटेरियल ओके जो मैं आ, आ, ओके हमारा एक दो दिन में डिस्पैच चालू हो जाएगा। लाइव गाइडेड बैच का material as well as okay जो अप्रैल फर्स्ट वीक में यहाँ पे बैच करना चाहते हैं, दोनों का मटेरियल एग्जैक्टली सेम है। Regular mat, questionnaire, chart book और वॉल चार्ट्स, ये आपको एग्जैक्टली पूरी किट मिलने वाली है। एक बुक आपकी रेगुलर मैट की होगी, एक क्वेश्चनर की होगी, एक चार्ट बुक का होगा और वॉल चार्ट्स आएंगे, और दोनों बैच के एग्जैक्टली सेम मटेरियल है और दोनों में एक्सप्लेनेशन सेम है। और अभी इलेक्शन के पहले इंटरिम बजट में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने कोई भी चेंज नहीं किया हुआ है, इसमें कोई भी चेंज नहीं किया हुआ है। आई होप आपको समझ गया होगा। तो सर अगर हमें ओके ये जो लाइव गाइडेड बैच लगाना है जिसके डेमो अभी चार पांच दिन यूट्यूब पे चले गए और उसके बाद में आपके ऐप में आप लाइव स्ट्रीमिंग में देख सकते हो, तो क्या इसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा? नहीं, आपने जो अगर कोर्स बाय किया होगा तो आपके डिफॉल्ट आपको ये जो है लाइव गाइडेड बैच का आपके ऐप में, ऐप कैसे इंस्टॉल करना है, क्या करना है, इसके लिए ओके ये संडे को हमारा टीम का सेशन है, तो वो सेशन को आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Stay tune with vsmartacademy YouTube channel. तो उसमें आपको ये डिफॉल्ट ऑप्शन मिल जाएगा और इसका 100% बैकअप, क्योंकि लेक्चर तो खत्म हो गए तो 100% बैकअप भी आपकी इसमें रहेगा। तो आप डेली बेसिस पे लाइव स्ट्रीमिंग में भी देख सकते हो, साथ साथ में ओके अगर कोई लाइव स्ट्रीमिंग में आपका नहीं देखना हुआ तो आपके पास बैकअप रहेगा। दूसरी बात आपको ये बता दूं कि यहाँ पे ये जो बैकअप रहेगा, ओके लाइव स्ट्रीमिंग हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि मैं तो बैकअप दे रहा हूँ। लाइव स्ट्रीमिंग में आपका डेली बेसिस पे डिसिप्लिन में लेक्चर हो जाएंगे। ओके, तो जस्ट आपको डिसिप्लिन यहाँ पे मेंटेन करने के लिए लाइव स्ट्रीमिंग में रहेंगे और वही लेक्चर के बैकअप आपके पास ऑलरेडी आपके लॉगिन में इंस्टॉल रहेंगे। तो ये तो ऑप्शन हम सारे स्टूडेंट्स को डिफॉल्ट दे ही रहे हैं जो उनके लॉगिन में है। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट ओके यहाँ पे जो फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल जो अर्ली कंप्लीट नहीं करना चाहता है, जो आराम से बाद में कंप्लीट करना चाहता है फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में, जो हमारा face to face normal batch है, ओके, तो अकॉर्डिंगली वो लेक्चर्स जो फेस टू फेस बैच में रिकॉर्ड हो गए वो लेक्चर्स आपको अलॉट किए जाएंगे, जिसका डिटेल वीडियो मेरा तब आएगा। सर हमें कुछ ये बैच सिलेक्शन के लिए आपको कुछ करना है क्या? नहीं, आपको कुछ भी नहीं करना है और आपको कंफ्यूज भी नहीं होना है, ठीक है, आपको कुछ भी नहीं करना है। ओके, बस आप जब अप्रैल में लोगे तब मेरा जब वीडियो आएगा, ओके, तो वो वीडियो जो है देख लेना, बस जो मैं कहूँगा उतनी दो स्टेप आपको फॉलो करना है। और अभी आप, आप कर रहे होगे तो आपको डिफॉल्ट जो है ये डिफॉल्ट आपके बैच में, ओके, आपके लॉगिन में दे दिया जाएगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, येस और नो। अब देखो <clears throat> अभी जो इसके बाद में मेरा वीडियो स्टार्ट होगा लेक्चर नंबर वन जो रिकॉर्डेड वीडियो रहेगा, तो टोटल सेशन हुए हैं उसमें अराउंड 55, लेकिन कुछ सेशन दो घंटे के ही है, कुछ ओके कुछ 10-12 सेशन दो घंटे के ही है। तो अगर हम ओके अगर एक सेशन लगभग यहाँ पे ढाई घंटे का समझे, 6:30 से 9 तक ये चलेगा, जिसमें ब्रेक रहेगा तो ब्रेक आपने कट कर देना और आगे कंटिन्यू कर लेना, तो आपका 9:30 तक कंप्लीट हो जाएगा सेशन। इवन दो मैंने वीडियो में आपको कहा होगा 55 सेशन है, पर अगर आप प्रॉपरली प्लान कर लेते हो और तीन घंटा रेगुलर, ये सॉरी ढाई से तीन घंटा रेगुलर देख लेते हो, जो हमारा ढाई घंटा चलेगा, तो आपके सारे सेशन थर्टी फर्स्ट मार्च तक कंप्लीट हो जाएंगे। ओके, तो आपको बैकअप में यहाँ पे अराउंड ओके अराउंड 55 सेशंस देखेंगे, लेकिन ओके कुछ सेशन पार्ट पार्ट भी है। ओके, तो अगर प्रॉपरली प्लान करें और डेली बेसिस पे आप देखो तो आप थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये अर्ली कंप्लीशन बैच कर सकते हो, जो डीटी के साथ साथ आईडीटी लिया जाएगा। चलिए दोस्तों, ये डेमो लेक्चर्स है, आपको बाद में भी बैच करना होगा तो भी आप ये डेमो लेक्चर्स तो देख सकते हो। ओके, और ट्वेंटी फिफ्थ से हमारे ऐप में लेक्चर्स ओके रहेंगे, तो वो किस तरह से रहेंगे आप ऐप में लाइव भी देख सकते हो और उसी लेक्चर का बैकअप भी आपको रहेगा, तो लाइव देख सकते हो। और आपको नोट्स जो है, नोट्स हम ओके कल परसों से डिस्पैच करेंगे। ओके, वो नोट्स आपको आने वाले सात आठ दिन में मिल जाएगी। तब तक आपको पीडीएफ जो है, आपको आपको पीडीएफ दी जा रही है, और वो जो पीडीएफ आपको दी जा रही है आपके लॉगिन में, आई रिपीट, आपके लॉगिन में जो है vsmartacademy.com पे उसमें आपको सोर्स मटेरियल फाइल में दिया जाएगा। अब ये लॉगिन में आपको कैसे जाना है, आपने अगर कोर्स बाय कर लिया है तो vsmartacademy.com पे जाना है, वो लॉगिन पे क्लिक करना है और जो ओरिजिनल ईमेल आईडी पे आपने बाय किया होगा वो ईमेल आईडी डालना है। अगर आपका ऑलरेडी लॉगिन है हमारे वेबसाइट पे तो ठीक है, आपके ओके मटेरियल कंटेंट में आपको मिल जाएगा। अगर आपका लॉगिन नहीं है क्योंकि आपने अदर पोर्टल से बाय किया है तो आपको अपना पासवर्ड रीसेट कर लेना है, ओरिजिनल ईमेल आईडी डाल के जो आपने परचेस करते वक्त दिया होगा, और आपका आपको अपना पासवर्ड रीसेट कर लेना है, तो उसमें आपका लॉगिन क्रिएट हो जाएगा और आपके मटेरियल कंटेंट में इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। और अगर आपको नहीं मिल रही है तो ठीक है, कल का जब हमारा लेक्चर होगा वीडियो का, ओके, तो वो वीडियो लेक्चर में नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है मैं गूगल ड्राइव लिंक दे दूंगा। ओके, तो कल के लेक्चर में आपको गूगल ड्राइव लिंक मिल जाएगी, या इसी लेक्चर में कल मॉर्निंग में गूगल ड्राइव लिंक अपडेट कर दूंगा, तो आपको वो गूगल ड्राइव लिंक में तब तक पीडीएफ मिल जाएगी जब तक आपको नोट्स नहीं आती है। चलिए ओके, चलिए अब मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अगर किसी स्टूडेंट ने ये जो बैच है अगर लॉगिन कर लिया होगा तो भी डोंट वरी। ओके, जिसको अप्रैल में लेना है अकॉर्डिंगली मैं पूरा प्रोसेस आपको बता दूंगा, और जो अप्रैल में करना चाहता है वो अप्रैल में कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं जाएगी, आपको प्रॉपरली वो बैच अलॉट कर दी जाएगी। तो एक जो है मैं यहाँ पे बैच के पहले आपको गूगल फॉर्म दूंगा, वो गूगल फॉर्म जो है आपको फिल करना है, जस्ट एक ही स्टेप करना है, वो गूगल फॉर्म फिल करना है। आपका ये बैच जो है ओके, ये ट्वेंटी फेब ये बंद होके आपको फर्स्ट वीक वाला अप्रैल का ओके यहाँ पे मिल जाएगा। वो गूगल फॉर्म कैसे आएगा, क्या आएगा, तो जब हमारा बैच स्टार्ट होगा उसके पहले आ जाएगा। आई होप ओके, आपने जो भी एकेडमी से मेरा लेक्चर बाय किया होगा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप vsmartacademy.com पे जाइए, लॉगिन में जाइए, लॉगिन में ओरिजिनल ईमेल आईडी डाल दिए जो आईडी ईमेल आईडी से आपने बाय किया होगा, और आप रीसेट पासवर्ड कर दिए तो आपका लॉगिन क्रिएट हो जाएगा। हाँ, और एक ऑप्शन और है, यानी जो स्टूडेंट अपने कंफर्ट के हिसाब से देखना चाहते हैं, ओके, अपने कंफर्ट के हिसाब से जब चाहे तब लिखना चाहते हैं, तो उन स्टूडेंट को जो है मई 24, जैसे मैंने आपको कहा कि कोई अमेंडमेंट नहीं है, तो मई 24 बैच जो है, मई 24 बैच का आपको रिकॉर्डेड सेशन, तो वो आप रिकॉर्डेड सेशन भी ले सकते हो। तो ये लाइव गाइडेंस बैच हुआ। ओके, मई 24 के रिकॉर्डेड सेशन वाला भी ऑप्शन है, वो भी आप ले लो और आप अपने कंफर्ट के हिसाब से देख लो। आप अगर ये लाइव गाइडेड बैच ले रहे हो तो ये लाइव गाइडेड बैच में आपका स्ट्रीमिंग भी होगा, प्लस आपको बैकअप भी मिलेगा। या फिर आप कुछ भी अभी नहीं करना चाहते हो तो बी रिलैक्स, हम अप्रैल में आपको लेक्चर जो है कैसे अलॉट हो जाएंगे वैसे मिल जाएगा, ठीक है। कंफ्यूज होने की कोई भी जरूरत नहीं है। सबको क्लियरली समझ में आ गया ना? यस और नो समझा होगा तो फटाफट जितने भी स्टूडेंट है लाइक करो। <laughs> चलिए, तो अब मैं आपको कहूँगा जीएसटी आपके लिए नया सब्जेक्ट है, तो जीएसटी जो है one of the scoring subject, और इस बार जीएसटी जो है 50 मार्क्स का कर दिया है, वेटेज बढ़ा दिया है, तो आपसे स्किल लेवल ज़्यादा एक्सपेक्ट की जा रही है। ओके, तो नो डाउट अब जीएसटी जो है इसमें अच्छे से आपको करना है और आपको आगे बढ़ना है, ठीक है।
नहीं, अब last I want to conclude, अगर आप अप्रैल का बैच, अ, लोगे तो ये लाइव रिकॉर्डेड लेक्चर का एक्सेस आपका नहीं रहेगा, आपको अप्रैल का मिलेगा, तो आपको अकॉर्डिंगली तब अलॉट कर दिया जाएगा, जिससे रिलेटेड मेरा वीडियो आएगा। अभी आप डेमो लेक्चर देखो, ओके, मैं टाइम टू टाइम आपको गाइड करते रहूँगा और हमारा मैसेज भी आपको आते रहेगा। ठीक है, तो चलिए पहले हम डेमो स्टार्ट करते हैं, फिर संडे को जो है यहाँ पे अराउंड, अ, ग्यारह बारह बजे stay tune with vsmartacademy YouTube channel. Okay, वो आप एक बार लिंक देख लेना, आपको आपके टेक्निकल जो भी इश्यूज हो गए ऐप पे या रिकॉर्डेड लेक्चर से, वो सारे टेक्निकल इशू आपका यहाँ पे गा-, आपको गाइड किया जाएगा और आपके सॉल्व कर दिए जाएंगे सर। ठीक है, फिर से लास्ट टाइम कह रहा हूँ, अप्रैल वाला बैच लेने के लिए आपको अभी कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, आपके लॉगिन में कुछ भी नहीं करना है, मेरा वीडियो आएगा, बस एक फॉर्म फिल करना है, वो बाद में मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, नहीं बुक जो है आपको यहाँ पे अमेंडमेंट्स हुई नहीं है बेटा, तो अमेंडमेंट्स हुई नहीं है। ओके, तो यहाँ पे जो बुक रेडी है वो बुक आपको दोनों बैच के लिए सेम रही, क्योंकि कोई अमेंडमेंट्स नहीं हुए और हार्डली कोई नोटिफिकेशन सर्कुलर आएगा तो वो मैं कवर कर लूंगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, दोस्तों आ, आपके आई होप मैंने बहुत सारे डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हमारा पहला सेशन स्टार्ट करते हैं। तो इसके बाद हम हमारा पहला स्टेशन, अ, पहला ओके यहाँ पे सेशन शुरू करेंगे और जो मेरा रिकॉर्डेड सेशन है, अ, यस आज इंट्रोडक्टरी सेशन है, पहले दो तीन सेशन देखना और जीएसटी की ब्यूटी देखना। धीरे धीरे जीएसटी जो है आपका जो है एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट बनते जाएगा। चलो तो यहाँ पे अब हम सेशन स्टार्ट करते हैं। ओके, दो मिनट आपकी स्क्रीन जाएगी, पर उसके बाद सेशन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा, स्क्रीन अभी पॉज होगी और उसके बाद में सेशन स्टार्ट होगा। एक मिनट, हाँ। आपने अभी कोई भी लेक्चर एक्टिवेट किया होगा तो भी डरना मत, आपने कोई भी लेक्चर एक्टिवेट किया होगा तो भी डरना मत। ओके, आपको अप्रैल वाला सेशन दे दिया जाएगा, दे दिया जाएगा, डोंट वरी फॉर दैट। ठीक है, ओके चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं हमारा session. Rajesh, are you ready? हाँ।
तो यहाँ पे आप जो है एक इंडिया की टफेस्ट एग्जाम दे रहे हो, जिसके लिए यहाँ आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से एब्जॉर्ब करने के लिए बैठे हो। दोस्तों, जितनी मस्ती करनी थी आपने स्टार्टिंग में कर ली, अब हमारे पास लिमिटेड टाइम है और इस लिमिटेड टाइम में हमको विद इन टाइम सिलेबस को कंप्लीट करना है। इंपॉर्टेंट है कि आपको अब रिवीजन के लिए भी टाइम मिलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको रिवीजन के लिए टाइम नहीं मिल रहा है, सेल्फ स्टडी नहीं हो पा रही है, तो वो सिचुएशन में इतना सब कुछ कर जो आपने किया, स्टार्ट से मेहनत की, क्लासेस किए, उसका कोई भी आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसलिए दोस्तों मैं ये चाहूँगा कि नो डाउट जीएसटी में हम जो है मस्ती तो करेंगे, पर टू सम लिमिटेड एक्सटेंट हमें विद इन टाइम जो हमारा कमिटेड टाइम है उस टाइम पीरियड में सिलेबस को कंप्लीट करना है। नेक्स्ट, uh, अब आते हैं थोड़ा जीएसटी की तरफ। जीएसटी ये लॉ जो है 2017 में लाया गया। उसके पहले एक्साइज था, कस्टम्स था, कस्टम्स तो आज भी है, एक्साइज था, सर्विस टैक्स था, वैट था, और सारे ऐसे जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस है सबको मर्ज करके लाया गया बेटा जीएसटी। और दोस्तों जीएसटी सच में एक one of the scoring subject, और आप जो है ओके इसको अगर धीरे धीरे एब्जॉर्ब करोगे और जिस तरह से मैं आपसे राइटिंग प्रैक्टिस करवा के लूँगा, जिस तरह से मैं आपका क्वेश्चनर प्रैक्टिस करवा के लूँगा, अगर आप सीरियसली मेरे साथ करते हो तो डेफिनेटली हम मिलकर एक अच्छा स्कोर आपका ला सकते हैं। ठीक है ना। <clears throat> आज का सेशन थोड़ा इंट्रोडक्टरी सेशन है और जहां तक है सीनियर से भी आपने सुना होगा, आ, मैं मेरे मेरे कॉन्सेप्ट जो है और मेरा जो एक्सप्लेनेशन है धीरे धीरे पकड़ लेता है। अगर आप ये सोच रहे हो कि फर्स्ट लेक्चर में कुछ कमाल हो जाए, मज़ा आ जाए, मस्ती हो जाए, तो ऐसा होने वाला नहीं है। पर धीरे धीरे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे आपको समझ में आते आएगा कि जीएसटी रियली क्या है। ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पे <clears throat> वैसे भी देखो मैं आपको यही कहूँगा कि कोई भी चीज़ अगर फास्ट करते हो तो जल्दी ख़त्म हो जाती है, चीज़ धीरे धीरे होनी चाहिए। तो यहाँ पे सर कॉन्सेप्ट नालायक को क्या, हाँ <laughs> तो जहाँ तक है कॉन्सेप्ट अगर आपको अच्छे से समझना है तो डेफिनेटली हम जो है जीएसटी को यहाँ उसी तरह से आगे बढ़ाएंगे। ca inter में अगर हम देखें, हेलो, अब आवाज आ रही है? चलो बिल्कुल चुप, नालायक। हाँ, तो यहाँ पे टैक्सेशन में अगर हम बात करें, ए भाई वो कॉर्नर में इधर ध्यान दे, वैसे तो मैं दिख नहीं रहा हूँ, स्क्रीन की तरफ देख। हाँ, तो अब यहाँ पे टैक्सेशन ग्रुप वन में जहां तक है direct and indirect taxes, direct tax आपको 50 मार्क्स के लिए और इनडायरेक्ट टैक्स आपको 50 मार्क्स के लिए। तो भाई साहब अब ये जो है इनडायरेक्ट टैक्सेस 50 मार्क्स का हो चुका है और स्कोरिंग भी है, तो हमारा टारगेट क्या होना चाहिए? 50 होना चाहिए। जो चिल्ला रहा है बेटा आके बोल मिलना बाद में, पर अच्छी बात है। ओके, जहां तक है 50 आपका टारगेट होगा तब जाके 45 आएगा। तो यहाँ हमको मिनिमम 40 फर्स्ट का टारगेट लेना है और वो अचीव हो सकता है। तो जहां तक देखा जाए आपका पेपर स्ट्रक्चर कैसे होगा, वैसे तो आपको टैक्सेशन में बताया होगा, तभी थोड़ा बहुत मैं आपको बता देता हूँ। 100 मार्क का आपका पेपर रहता है जिसमें 30 मार्क्स के आपके एमसीक्यू होते हैं और 70 मार्क्स के डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होते हैं। पर मैं आपको कह दूं कि 50 मार्क्स, 50 मार्क्स का जो हमारा जीएसटी है उसमें से 15 मार्क के जो है किस में चले गए, एमसीक्यू में। एमसीक्यू की प्रैक्टिस हम जो करेंगे वो टेस्ट के फॉर्म में करेंगे। ओके, यानी यहाँ पे जो टेस्ट होगी हमारी वो एमसीक्यू पे होगी, आपकी राइटिंग प्रैक्टिस पे भी टेस्ट ली जाएगी, पर मैं हर 2-3 दिन में जो टेस्ट लूंगा, okay, might be last half hour वगैरह, वो किस पे हम लेंगे, एमसीक्यू। क्योंकि बेटा 15 मार्क्स ये अच्छा खासा वेटेज है और अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाती है एमसीक्यू की 15 मार्क्स की तो डेफिनेटली आप अबव 40 क्रॉस कर सकते हो। नेक्स्ट जो है सर एमसीक्यू के लिए क्या स्पेशली हमें पढ़ना जरूरी है, तो मैं आपको ये बता दूं, ओके, एमसीक्यू आपके कॉन्सेप्ट बेस होते हैं। अगर आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गए, हमने यहाँ डिस्कस कर लिए, तो एमसीक्यू आप इजीली हैंडल कर सकते हो। और जितने भी अच्छे एमसीक्यू जो इंस्टीट्यूट के हैं, एग्जाम में पूछे हैं, उस सब पे हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जहां तक है अब बचे थर्टी, थर्टी फाइव मार्क्स, तो ओके एमसीक्यू निकाल दिया जाए तो अब आपका एक सवाल हो सकता है कि सर ये बताइए आईडीटी थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, क्या हमें वर्ड टू वर्ड लर्न करना पड़ेगा लाइक लॉ या फिर like other subject audit etcetera? तो मैं कह दूं कि आईडीटी यहाँ पे कंप्लीट थ्योरेटिकल नहीं है। 35 में से 25 मार्क्स के न्यूमेरिकल्स आते हैं, ठीक है। तो 25 मार्क्स के अगर न्यूमेरिकल्स आ रहे हैं, सिर्फ उसमें आप नोट्स कैसे लिखते हो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको नोट्स लिखना आ गया और उसके ऊपर प्रैक्टिस करना आ गया तो मैं आपको ये कहता हूं कि आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। न्यूमेरिकल में 25 में से 20, एमसीक्यू में, और थ्योरी 10 से 15 मार्क, उससे ज्यादा नहीं है। इसलिए सब्जेक्ट पढ़ते वक्त अप्रोच बहुत क्लियर रखना कि आपको यहाँ पे लर्निंग पार्ट से ज्यादा एप्लीकेशन पार्ट है कि आप कैसे कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं। इसलिए ये प्रॉब्लम इसमें पीछे मत पड़ना कि भाई अरे यार ये लर्न करना पड़ेगा, फिर वर्ड टू वर्ड लर्न रहेगा क्या, मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, मैं प्रॉपर प्रेजेंट कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, मैं वर्ड्स को भूल जाता हूँ, लीगल, लीगल लैंग्वेज मुझे लिखते नहीं आती है, ओके लीगल लैंग्वेज याद नहीं आती है, कॉन्सेप्ट तो समझे हुए होते हैं, ओके मैं ये सारे आपके डर जीएसटी में निकाल दूंगा, वो मेरी जिम्मेदारी। आपको मैं गारंटी देता हूँ कि जीएसटी आपका one of the easiest subject बन जाएगा, जिसमें आप इजी ओके ये अपने आप को कॉन्फिडेंटली कह पाओगे कि यस मैं इसमें अच्छा स्कोर कर सकता हूँ। लेकिन उसके लिए जो मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा, जैसे चार्ट की प्रैक्टिस करवाऊंगा, होमवर्क दूंगा या राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, ये सारी चीजें करने के बाद ही ये सब्जेक्ट आपका इजी हो सकता है। और जीएसटी सिर्फ आपको एग्जाम के हिसाब से नहीं पढ़ना है बेटा, जीएसटी प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत ज्यादा काम आने वाला है। ओके, जब जैसे ही आप यहाँ पे इंटर पास हो जाओगे, आर्टिकलशिप ज्वाइन करोगे, तो आर्टिकलशिप में सबसे पहले ओके अगर आपका नॉलेज चेक किया जाएगा तो किसका, जीएसटी का। आज GST one of the most most changing subject है, जिसका नॉलेज होना बहुत बड़ी बात है। आप जैसा इनकम टैक्स पढ़ते हो तो इनकम टैक्स में क्या होता है, इनकम टैक्स में एक बार फाइनेंस एक्ट आ गया तो साल भर वो चलता है, पर जीएसटी में हर मंथ में जीएसटी काउंसिल मीटिंग होती है और जीएसटी चेंजेस आते रहते हैं। मैंने भी आपको जो नोट्स दिया पूरा सेट नहीं दिया है, क्योंकि मुझे सारी अमेंडमेंट्स अक्टूबर तक की इसमें कवर करनी है जो अभी अपडेशन में चालू है, क्वेश्चनर भी चालू है, हम बात करेंगे उसके बारे में। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा चेंजिंग लॉ आज अगर इंडिया का है तो वो है जीएसटी, और मैं <clears throat> ऐसा वैसा सब्जेक्ट नहीं पढ़ाता, ठीक है। तो जहां तक है आ, तो सारे चेंजेस को हम कवर करेंगे। सर अमेंडमेंट्स कैसे कवर होगी, हमारा अटेम्प्ट मई 24 है, नवंबर 24 है, तो मैं आपको ये बता दूं कि अमेंडमेंट्स हमारी सब कवर हो जाएगी, स्पेशली फॉर मई 24 एग्जामिनेशन। आपको अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, ओके थोड़ा मैं आपको स्ट्रक्चर बता देता हूं जीएसटी का। जीएसटी का स्ट्रक्चर कैसे रहेगा दोस्तों, यहाँ पे <clears throat> जीएसटी के टोटल जो एक्ट है, हम इनडायरेक्ट टैक्सेशन में जीएसटी पढ़ने वाले हैं, और जीएसटी के टोटल 5 एक्ट है। ओके, थोड़ा एक्ट को हम देख लेते हैं कौन कौन से। एक है सीजीएसटी। सीजीएसटी का मतलब क्या होता है, central goods and services tax. ये तो अभी बच्चे बच्चों को पता है। ओके, यहाँ पे वो बिल में देखता है सीजीएसटी, एसजीएसटी और क्या आईजीएसटी। ओके, तो सीजीएसटी एक्ट 2017 हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। एसजीएसटी एक्ट 2017, एसजीएसटी मतलब स्टेट। एक होता है यूटीजीएसटी, जिसके बारे में आपको थोड़ी कम जानकारी हो सकती है। यूटीजीएसटी मतलब यूनियन टेरिटरी। जैसे आज अगर आप महाराष्ट्र में बिल लेते हो तो महाराष्ट्र में बिल लेते वक्त क्या लगता है, सीजीएसटी और एसजीएसटी। बिल देखो कभी सीजीएसटी और एसजीएसटी। पर अगर आप चंडीगढ़ जाते हो और चंडीगढ़ जाने के बाद वहां पे आप कुछ खरीदते हो, तो चंडीगढ़ जाने के बाद वहां जब कुछ खरीदोगे तो वहां सीजीएसटी और यूटीजीएसटी रहेगा, वो एसजीएसटी नहीं। सीजीएसटी एसजीएसटी ये किसके ऊपर लगता है बेटा, इंट्रा।
इंट्रा स्टेट। और ओके आईजीएसटी ये जो लगता है वो किस पे लगता है? Inter state. Okay, inter state. भाई ये इंट्रा और इंटर स्टेट क्या है? मतलब स्टेट है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर सप्लाई होता है, सेल होता है, तो उसे कहा जाता है इंट्रा। कम ऑन, महाराष्ट्र के अंदर सप्लाई होता है उसे कहा जाता है इंट्रा। चलो एक रफ बुक लो, एक रफ बुक आपको साथ में रखनी है। ओके, जो जो मैं कहूँ वो स-, हाँ, अब आपको ये भी बता दूंगा, अभी तो रफ में लिखो, फिर आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या रेफर करना है, कितनी नोटबुक रेफर करना है मेरे साथ साथ। आगे मैंने पूरा फॉर्मेट लिया है, ओके, तो मैं उसमें आपको बता दूंगा। अभी तो आखिरी पेज पे रफ में लिखो, जस्ट मेरे साथ इन्वॉल्व होने के लिए, और जो ऑनलाइन कनेक्टेड है। ओके, वॉइस आ रहा है ना क्लियर? यस, वॉइस यूट्यूब पे, यूट्यूब पे क्लियर है? फिर ये वॉइस का प्रॉब्लम क्यों बता रहे हैं? हाँ, सो दोस्तों, और अभी नालायक को कौन से पढ़ो, ऐप पे कितने लोग देख रहे हैं, यूट्यूब पे कितने लोग देख रहे हैं, फेस टू फेस कितने लग रहे हैं, फिर कैलकुलेटर लिया, फिर कैलकुलेशन किया, दो क्यों खींच के। ओके, यहाँ पे पढ़ो चुपचाप। तो यहाँ जहां तक देखा जाए तो अब यहाँ पे लिखो इंट्रास्टेट, लिखो लिखो, बस मेरे साथ इन्वॉल्व हो जाओ। इंट्रास्टेट प्रैक्टिस करो, अभी रफ में करो, फिर मैं आपको फेयर बुक कितनी मेंटेन करना है मैं बताऊंगा। इंट्रा, इंट्रा मतलब क्या? Okay, inside the state, within या इनसाइड, लिखो विद इन या इनसाइड द स्टेट, विद इन या इनसाइड द स्टेट। और दूसरा इंटर स्टेट, इंटर स्टेट मतलब फ्रॉम वन, लिखो लिखो, from one state to another state, from one state to another state. ठीक है, तो बेटा यहां पे जो है अगर आप इंट्रा करते हो तो आपको दो टैक्स लगते हैं, सीजीएसटी और एसजीएसटी। और इंटर स्टेट जो है तो इंटर स्टेट में आपको लगता है आईजीएसटी। पर बहुत से स्टूडेंट गलती क्या करते हैं, और यहाँ गलती आपसे नहीं होनी चाहिए, इसलिए सभी ने ध्यान देना, वो कॉर्नर से वो कॉर्नर तक। जैसा आईजीएसटी का मतलब वो लिख देते हैं इंटरस्टेट जीएसटी, अगर आपने आईजीएसटी का मतलब इंटरस्टेट जीएसटी लिखा तो यहाँ पे सबसे बड़ी मिस्टेक कर दी। आईजीएसटी मतलब इंटरस्टेट नहीं, आईजीएसटी मतलब इंटीग्रेटेड। क्या? इंटीग्रेटेड, आपका वर्ड आना चाहिए इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड जीएसटी। हाँ, लगता है ये इंटरस्टेट पे, पर नाम उसका इंटरस्टेट नहीं है, उसका नाम है integrated goods and services tax. I hope आपको ये बात समझी होगी। ओके, क्यों सर इंटीग्रेटेड वर्ड ही क्यों है, क्यों नहीं इंटरस्टेट है? आगे आगे देखो होता है। ठीक है, एक सवाल है कि क्यों सर इंटरस्टेट ही क्यों नहीं रखा, why, why integrated word is there? Okay, क्या उसके पीछे, पीछे फिलोसॉफी है, हम आगे देखेंगे। ओके, तो जहां तक है यहाँ पे integrated goods and service tax, और उसके बाद में जीएसटी सेस, जिसको हम जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी कहते हैं, उसके एक या एक ये भी एक्ट है, ऐसे टोटल पांच एक्ट है। अब मैं आपको ये बता दूं, <clears throat> कुछ बातें जो मैं स्टार्ट कर रहा हूं, बस कॉन्सेप्ट को एक ओवरऑल व्यू लेने के लिए, डेप्थ में हम बाद में देखने वाले हैं, ठीक है। क्या हुआ, इंडिया में जीएसटी एक, अ, जैसे, अ, लेट आया जीएसटी, नो डाउट, वो 15 साल पहले आना चाहिए था, बहुत लेट हो गए। यानी ल-, इंडिया में आया तब ऑलरेडी बाकी सारे लगभग 63 कंट्रीज में जीएसटी इंप्लीमेंट हो चुका था, और फिर हमने इंडिया में 2017 में लाया। एक्चुअली इसकी नींव रखी थी, फाउंडेशन जो रखा गया था, डॉक्टर मनमोहन सिंह, नाम कभी सुना है? Thank you. हाँ, तो वो बहुत अच्छे इकोनॉमिस्ट थे, बहुत अच्छे फाइनेंस मिनिस्टर थे, बहुत अच्छे प्राइम मिनिस्टर थे या नहीं, नहीं पता, लेकिन बहुत अच्छे फाइनेंस मिनिस्टर और इकोनॉमिस्ट थे और है और रहेंगे। तो जहां तक हम बात करें तो उन्होंने टू नाइनटीन नाइंटी फोर में पहली बार ये स्टेटमेंट यूज किया था, अ, जबकि कुछ ही कंट्रीज ने जीएसटी इंप्लीमेंट किया था, 2-3 कंट्री ने किया था, और उन्होंने इंडिया में प्रपोजल रखा था कि भाई जीएसटी जो लाया जाए वो इंडिया में लाया जाए और, और सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को मर्ज करके एक ही टैक्स रखा जाए, और वो कौन सा, जीएसटी रखा जाए, ठीक है। लेकिन, अ, इंडियन डेमोक्रेसी है, ओके, ब्यूरोक्रेसी में हर चीजें फट जा, फंस जाती है, ओके। उन्होंने रखा, फिर बीजेपी गवर्नमेंट आई, वाजपेयी गवर्नमेंट आई, फिर वापस क्या यूपीए गवर्नमेंट आई, और नहीं, पर आ-, एट लास्ट मोदी जी ने लाया। <laughs> कुछ डिसीजन मोदी जी के बहुत अच्छे और कुछ डिसीजंस के लिए मैं बहुत उनको मानता भी हूँ, ओके, जो कॉन्फिडेंट वाले डिसीजन थे, जिसमें एक था क्या, जीएसटी। मैं हर बात में नहीं मानता हूँ, पर हाँ कुछ डिसीजन के लिए जरूर मानता हूँ। तो मोदी जी ने यहाँ पे 2017 में ओके एक स्टेप लिया और जीत पकड़ ली कि जीएसटी लाना है यार, बहुत साल हो गया, जबकि पूरा स्ट्रक्चर इंप्लीमेंटेशन रेडी नहीं हुआ था। तभी उन्होंने एक स्टेटमेंट मुझे याद आता है कि भाई ओके समुद्र में जंप मारो, तैरना आ जाएगा, आ जाएगा। तो उन्होंने कहा कि लाओ आप कुछ, मुझे पता है यार कि 1 जुलाई 2017 को जीएसटी आने वाला था और ड्राफ्ट रेडी हुआ 20 जून को, यानी 20 जून को ड्राफ्ट रेडी हुआ और 10 दिन के अंदर अंदर जीएसटी लाया गया। नो डाउट पहले इंप्लीमेंटेशन में बहुत प्रॉब्लम है, बहुत प्रॉब्लम, यानी अगर आप 2017 से लेके 20 तक देखोगे तो लोग बहुत परेशान थे कि भाई समझ में नहीं आ रहा था कि जीएसटी लॉ कैसे ऑपरेट किया जाए। ओके, तो हर चीज जो पुराने लॉ में थी मुश्किल, मुश्किलें क्या आई उस पर भी हम आगे बात करेंगे, ठीक है। तो जहां तक है 2017 में जीएसटी लाया गया। अब देखो जीएसटी के दो मॉडल प्रपोज थे बाय केलकर कमेटी। एक, अ, पार्लियामेंट कमेटी थी, ओके, जिसका नाम था केलकर कमेटी। उनके जो दो मॉडल, एक था नेशनल मॉडल, ओके, जीएसटी का एक मॉडल था क्या, नेशनल मॉडल, और एक था क्या, dual model, okay, dual model. अब नेशनल मॉडल मतलब क्या, ओके, नेशनल मॉडल मतलब एक ही जीएसटी रखा जाए, one nation one tax and one market. और आज one uniform civil code, one this and one that, बहुत सारी चीजें वन वन होती जा रही है।
ओके, तो उनका ये कहना था कि नेशनल मॉडल पे जीएसटी लाया जाए। और यूपीए गवर्नमेंट जब थी, जब डॉक्टर मनमोहन सिंह यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर थे, तभी इसके बारे में सोचा गया कि यार जीएसटी क्यों ना एक ही, एक ही टैक्स, ऐसे सी जीएसटी, एस जीएसटी, यूटी जीएसटी, इतने सारे नाम नहीं, एक ही नाम, क्या जीएसटी, बस खत्म। ओके, और जीएसटी के रेट जो है वो फाइव परसेंट, ओके, यहाँ पे ट्वेल्व परसेंट, एटीन परसेंट एंड ट्वेंटी, ये जनरल रेट जो आपको पता है। कुछ गुड्स पांच परसेंट के होते हैं, कुछ गुड्स बारह परसेंट के होते हैं। ये मेरे साथ रफ में लिखते जाओ। ओके, इससे क्या होगा कि आप मेरे साथ कंटिन्यूअस इन्वॉल्व रहोगे। देखो, मैं आपको हमारी एक आदत बता देता हूँ, आप हो या मैं भी हूँ, अगर कंटिन्यूअस आप सिर्फ सुन रहे हो, सुन रहे हो, सुन रहे हो, तो धीरे धीरे होता क्या है, ओके, हाँ, ओके, खो जाते हैं, सो जाते हैं। तो यहाँ पे होता यह है कि भाई यहाँ आपको लगता है कि कान तो सुन रहा है, मेरी क्या जरूरत है, मैं थोड़ा रेस्ट कर लूं। फिर थोड़ी देर बाद कान कहता है मैं अकेला ही क्यों, और फिर धीरे धीरे आप सो जाते हो। तो आपको सोने के थोड़े सिंबल्स बता देता हूँ जो आप जो अगर आप ऐसा कर रहे हो मतलब तैयारी में हो, आप अगर ऐसा कर रहे हो मतलब तैयारी में हो। ओके, मैं बता देना कि मैं तैयारी में हूँ। ओके, और कोई तो यहाँ पे अब सुबह सुबह का क्लास है, ओके, और सामने बैठा है इधर, वो तो ठीक है कॉर्नर वाले, मैं तो कहूँगा कि यार ओके आपको जो है मेरे साथ चलना है और आपको जो है यहाँ पे सबसे पहले कह रहा हूँ कि सेल्फ डिसिप्लिन ज़्यादा रखना है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा इन बच्चों को देख सकता हूँ। Yes, very good, very good, इधर भी, और हाँ हाँ, तो <laughs> सो गए। अच्छा, कोई सोया है ना तो मेरी टीम है यहाँ पे, जो भी सोएगा ना उसको नहीं, उसके आजू बाजू वालों को हम उठाएंगे। क्यों? भाई कोई सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है यार। ओके, यहाँ पे उनके आजू बाजू जो बैठे ना उसको क्लास के बाहर निकालेंगे। डन। और जो ऑनलाइन कनेक्टेड है, मैं कहूँ अभी आपके सवाल क्वेश्चन पूछो ही मत, मैं सारे आपके क्वेश्चन यहाँ पे रिजॉल्व कर दूंगा। अभी कोई भी क्वेश्चन मत पूछो, वेस्ट हो जाएगा आपका क्वेश्चन, मैं देखने वाला नहीं हूं। ठीक है, अभी चुपचाप मुझे सुनते जाओ मैं जो कह रहा हूं। और यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपको मेरे साथ इन्वॉल्व रहना है, जो भी मैं यहाँ कह रहा हूं उसको रफ में लिख के, जितना आपका इन्वॉल्वमेंट उतना ज्यादा आपका फोकस। फोकस सिर्फ कैंडल सामने रखने से नहीं आता है, समझा कि नहीं समझा? हाँ, कि भाई कैंडल को देख रहा हूं मैं, अब फोकस अपना पढ़ूंगा, एक झटके में याद रख लूंगा, ऐसा नहीं होता है। ओके, जितना ज्यादा आप अपने आप को इन्वॉल्व करते हो उतना आपका फोकस, अंडरस्टैंडिंग और इंटरेस्ट बढ़ता है। ये बाकी सारे मोटिवेशनल फालतू है, क्या करना है ये सब फालतू है। मोटिवेशनल ऐसा है कि जब तक हॉल में रहते हो तब तक अच्छा लगता है, हॉल के बाहर आ गए लाइन पे, यस और नो? तो यहाँ पे हमें अलग-अलग चीजें ऐसी ढूंढनी है कि हमारा सब्जेक्ट में ऑटोमेटिक इन्वॉल्वमेंट है, और उस पे मैं आपकी प्रैक्टिस करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए, तो अब, अब नेशनल मॉडल मतलब क्या? ओके, ये सोचा गया था कि जीएसटी भाई एक ही रेट से लगा देंगे पांच परसेंट, ओके ट्वेल्व, एटीन एंड ट्वेंटी। अब आप पूछोगे सर ये अलग-अलग रेट्स क्यों, एक ही रेट क्यों नहीं रखा गया? ओके, ओके, यहाँ पे एटीन रखा गया, ट्वेंटी एट रखा गया, ट्वेल्व रखा गया, फाइव रखा गया, ऐसे अलग-अलग रेट्स क्यों रखे गए? एक ही रख लेते ट्वेल्व, सभी गुड्स एक ही गुड्स ट्वेल्व। नहीं भाई साहब, ओके, और इंडियन इकोनॉमी में तो ये पॉसिबल ही नहीं है। जो डेली नेसेसिटी के गुड्स है उसके ऊपर ज्यादा बर्डन नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो पुअर क्लास भी खरीदता है, वो मिडिल क्लास भी खरीदता है, ठीक है, वो रिच क्लास भी खरीदता है। आज गेहूं पुअर क्लास भी खरीद रहा है, रिच क्लास भी खरीद रहा है, पर वो पब-, पब्लिक इंटरेस्ट में, आई रिपीट द वर्ड, क्या पब्लिक इंटरेस्ट में उसके ऊपर ज्यादा रेट लगाना सही बात नहीं है। तो उन्होंने क्लासीफाई कर दिया। हाँ, जो लग्जरी गुड्स है, पब्लिकली डोमिनेटेड गुड्स है, उसके ऊपर हम ट्वेंटी एट परसेंट लगाएंगे भाई। ओके, जैसा कार हुई ट्वेंटी एट परसेंट लगाएंगे, टोबैको हुआ ट्वेंटी एट परसेंट लगाएंगे, अरे आया ना जो डोमिनेट करना है। ओके, टोबैको हुआ, सिगरेट हुई ट्वेंटी एट परसेंट लगाएंगे, पर सर सिगरेट पे ट्वेंटी एट परसेंट क्यों? कौन, कौन बोल रहा है नालायक ये? ओके, कौन बोल रहा है? हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। अगर किसी को ये सवाल होगा कि सिगरेट पे ट्वेंटी एट क्यों, तो वो आके मिले फिर बताता उसको। तो जहां तक देखा जाए तो गवर्नमेंट ने कहां रेवेन्यू कलेक्ट करना चाहिए, कौन सा गुड्स कौन से रेट में रखना चाहिए, इसकी बहुत अच्छी प्लानिंग इंडिया में की है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो नेशनल जीएसटी पे वापस आते हैं। नेशनल जीएसटी पे यहाँ पे फाइव, ट्वेल्व, एटीन एंड ट्वेंटी एक ही रेट लगा दो, एक आपके बिल में एक ही दिखना चाहिए क्या जीएसटी। लेकिन क्या है, इंडिया में फेडरल स्ट्रक्चर है। फेडरल स्ट्रक्चर मतलब नहीं मालूम, govern by two types of government. कौन सी दो गवर्नमेंट? Central and state. अरे कुछ याद है क्या? Central and state. <clears throat> तो यहां पे ये था कि जीएसटी अगर एक ही रखा जाए तो रेवेन्यू कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा। सारे स्टेट ने मना कर दिया कि नहीं, हम एक जीएसटी नहीं रखेंगे। अब एक जीएसटी रखो, और प्रपोजल ये था कि पूरा जीएसटी सेंट्रल कलेक्ट करेगी और सेंट्रल बाद में बांटेगी स्टेट को। स्टेट वालों ने कहा नहीं, हम टीटीएमएम करेंगे। टीटीएमएम मतलब तू तेरा मैं मेरा। ओके, तू तेरा मैं मेरा। ओके, यहाँ पे ऐसा नहीं चलेगा भाई कि भाई तुमने कलेक्ट कर लिया, क्या भरोसा। ओके, यहाँ पे सेंट्रल बीजेपी वालों ने कलेक्ट कर लिया और स्टेट में आप है, पैसा ही नहीं मिल रहा। अरे है ना, स्टेट में अलग गवर्नमेंट है। ओके, और अभी तो स्टेट की गवर्नमेंट कब ब्रेक हो जाती है, बदल जाती है, बीजेपी कुछ भी कर सकती है। सॉरी सॉरी, मैं गड़बड़ हो गई। हाँ, तो जहां तक देखा जाए तो जहां, हाँ, तो ऐसे केस में से, से, क्योंकि ये लॉ जो बन रहा था, ये लॉ सारे टैक्सेस को मर्ज करके सेंट्रल और स्टेट साथ में चलाने वाली थी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम नेशनल सिंगल मॉडल पे जीएसटी नहीं लाएंगे, हम जीएसटी को डिवाइड करेंगे और वो ड्यूअल मॉडल में डिवाइड करेंगे। ड्यूअल मॉडल मतलब कौन से? सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। ओके, तू तेरा मैं मेरा। तो ड्यूअल, हमने इंडिया में जो जीएसटी पढ़ना है वो किस में पढ़ना है बेटा? ड्यूअल।
क्योंकि फेडरल स्ट्रक्चर है इंडिया में। तो अब क्या डिसाइड हुआ ओके कि भाई जो भी जीएसटी का रेट रहेगा, क्या जीएसटी का रेट समझ रेट रहेगा बेटा? फाइव परसेंट। तो फाइव परसेंट में फिफ्टी परसेंट सेंट्रल का और फिफ्टी परसेंट स्टेट का, तो सीजीएसटी टू पॉइंट फाइव परसेंट। टीटीएमएम क्या होता है? तू तेरा मैं मेरा, बोला ना मैंने, ओके। तो ऐसे केस में सीजीएसटी two point five percent and SGST two point five percent, okay. इस तरह से आपको सारे रेट फिफ्टी फिफ्टी में डिवाइड करने पड़ेंगे। ये कब? जब आपका क्या इंट्रा स्टेट हो, ये कब? जब आपका इंट्रा स्टेट हो। लेकिन अगर आपका इंटर स्टेट हो भाई, ओके, यहाँ पे इंटर स्टेट हो, तो इंटर स्टेट के केस में अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, उसमें जो टैक्स लगेगा ऐसा स्प्लिट होके नहीं लगेगा। अब देखो एक नए वर्ड का, भाई ये यहाँ इंटीग्रेटेड वर्ड कैसे आया उसका लॉजिक बता रहा हूं। जब इंटरस्टेट होगा तो ऐसे दो ड्यूअल मॉडल में टैक्स नहीं लगेगा, दोनों को इंटीग्रेट करके टैक्स लगाया जाएगा। आई रिपीट द वर्ड, दोनों को इंटीग्रेट करके टैक्स लगाया जाएगा। मतलब, मतलब आपका आईजीएसटी होगा तो आईजीएसटी आधा आधा स्प्लिट नहीं होगा। आईजीएसटी किसमें जाएगा? तो फुल रेट, फुल रेट मतलब क्या? Five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent. Suddenly कुछ बच्चों के दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा, फिर सर आईजीएसटी का रेवेन्यू कौन लेता है, सेंट्रल लेती है, स्टेट लेती है? तो मैं आपको अभी आपके नॉलेज के लिए बता दूं, आगे हम डिस्कस करेंगे, वो लेती है सेंट्रल, पर फिर उसको बांटती है स्टेट में, यानी कुछ फिफ्टी पर कलेक्शन पूरा कौन कर लेती है? सेंट्रल, और फिर बाद में स्टेट को बांटती है उसका फिफ्टी परसेंट। ये समझ में आया क्या? पर ये मैकेनिज्म कैसे होता है, क्या होता है, आगे हम एग्जाम्पल में देखेंगे। तो आई होप आपको समझा होगा कि हम सीजीएसटी और एसजीएसटी, ओके, ये ड्यूअल मॉडल में लगाते हैं, और एक होता है क्या, integrated goods and services tax. अब एक आया GST compensation, okay, GST compensation cess act two thousand seventeen। ये क्या है sir, GST compensation cess act two thousand seventeen? तो आपको एक बात बता दूं, <clears throat> जीएसटी कंपेंसेशन सेस जो है क्या था, जब दो हज़ार सत्रह में जीएसटी ला रहा था तो कुछ स्टेट को थोड़ा डर था कि उनका रेवेन्यू कम हो जाएगा। उनका रेवेन्यू इसलिए कम हो जाएगा क्योंकि जीएसटी में क्रेडिट कॉन्सेप्ट को, आपको क्रेडिट पता होता है, क्रेडिट, इनपुट टैक्स क्रेडिट वगैरह कभी सुना है आपने? सेट ऑफ, सेट ऑफ। तो जीएसटी में क्या हो रहा था, सेट ऑफ कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में और सबके सेट ऑफ मिलने वाले थे, तो जिसकी वजह से गवर्नमेंट को डर था कि यहाँ पे उनका रेवेन्यू कम हो सकता है। जैसे स्पेशली जो बैकवर्ड रीजन है, हिली एरिया है, जैसे मणिपुर हुआ, मेघालय हुआ, इन स्टेट को ऐसा लग रहा था कि नहीं यार ओके रेवेन्यू कम हो सकता है जीएसटी आने के बाद। तो फिर यहाँ पे एक एक्ट बनाया गया, जीएसटी कंपेंसेशन सेस एक्ट। और ये एक्ट का ऑब्जेक्ट क्या था? ये एक्ट का ऑब्जेक्ट ये था दोस्तों कि अगर कोई ये जो टैक्स कलेक्शन होगा, कोई स्टेट को अगर नुकसान हुआ, आई रिपीट द वर्ड, कोई स्टेट को अगर नुकसान हुआ तो इस एक्ट में जो भी कलेक्शन होगा उस कलेक्शन से उन स्टेट का नुकसान भरपाई की जाएगी, मतलब उनको कंपेंसेट किया जाएगा। आई होप यू अंडरस्टूड। तो सर ये जीएसटी सेस किसके ऊपर लगता है? ये कुछ लग्जरी आइटम्स पे, ये सभी गुड्स पे नहीं लगता है। जैसे सीजीएसटी, एसजीएसटी सभी गुड्स के सप्लाई, सर्विसेज के सप्लाई पे लगता है। आईजीएसटी सभी जब भी इंटरस्टेट होगा उसके ऊपर लगेगा। पर जीएसटी कंपेंसेशन सेस कुछ ही ऐसे गुड्स है जो लग्जरी गुड्स है, और या यहाँ पे जो गुड्स ऐसे है जहां पब्लिकली डोमिनेट करना है उस पे ये लगाया गया। मतलब ये जो जीएसटी कंपेंसेशन है in in addition to basic GST है। अब in addition to basic GST मतलब क्या? जैसे अभी कोई एसयूवी कार, लग्जरी कार आपने 80 लाख की खरीदी, भाई साहब अगर आप देखते हो ध्यान से 80-90 लाख की कार में लगभग 25 लाख तो जीएसटी होता है। ये समझ में आया क्या? तो ये 25 लाख या 20 लाख जीएसटी कैसे होता है? तो वो कार पे 28% का बेसिक जीएसटी तो लग ही रहा है। अरे है ना, बेसिक जीएसटी लग रहा है प्लस जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लग रहा है, जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लग रहा है। ये सारे गुड्स पे नहीं, ओके, कुछ गुड्स पे लगाया गया और इससे जो रेवेन्यू कलेक्ट होगा वो रेवेन्यू से स्टेट को कंपेंसेट किया जाएगा जिसको जीएसटी आने के बाद लॉस किया गया। तो मैं ये सब कुछ क्यों पढ़ा रहा हूं आपको? मैं बस इसलिए पढ़ा रहा हूं कि आपको ये पता होना चाहिए जीएसटी स्टार्ट होने के पहले कि जीएसटी के टोटल कितने एक्ट है। तो चलो मेरे साथ एक बार बताओ कौन कौन से पांच एक्ट हैं। CGST, SGST, UTGST, IGST and GST compensation cess. अरे हाँ या ना? चलो अब हमें इंटर के सिलेबस में आप सीएमए कर रहे होगे, सीएस कर रहे हो या सीए कर रहे हो, ओके, तो यह इंटर के सिलेबस में हमें कौन से एक्ट है? तो हमें सीजीएसटी है, ओके, हमें ओनली सीजीएसटी पढ़ना है और सेकंड हमें जो पढ़ना है वो आईजीएसटी के कुछ सेक्शंस पढ़ने हैं। बाकी सिलेबस किसमें है बेटा? फाइनल में। तो हमें सीजीएसटी एक्ट, सर हमें एसजीएसटी नहीं पढ़ना है, ओके, नहीं, क्यों? क्योंकि आपको अभी बता देना चाहता हूं स्टार्ट में ही, सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों लॉ वर्ड टू वर्ड सेम। अगर आपने सीजीएसटी पढ़ लिया, क्योंकि वो सेम ट्रांजैक्शन पे लगता है। आज मैंने अगर आपको ओके एडमिशन दिया तो वो एडमिशन पे सीजीएसटी लगाया एज वेल एज एस, तो दोनों एग्जैक्टली सेम है क्योंकि दोनों सेम ट्रांजैक्शन पे लगते हैं। Is it clear? तो एसजीएसटी एक्ट तो आपको कभी पढ़ना भी नहीं है क्योंकि सीजीएसटी पढ़ लिया मतलब एसजीएसटी पढ़ लिया। Is it clear? Same for UTGST, ये भी आपको पढ़ना नहीं है, ओके। और जीएसटी कंपेंसेशन सेस आपके सिलेबस में नहीं है। हमें जो पढ़ना है वो सीजीएसटी एक्ट के कुछ सेक्शंस पढ़ने हैं और आईजीएसटी एक्ट के कुछ हमें सेक्शंस पढ़ने हैं, बाकी सारे सेक्शंस फाइनल लेवल पे है, ठीक है। हम्म?
चलिए दोस्तों फिर आते हैं यहाँ पे, आपको नोट्स कैसे मिलेगी सभी ध्यान से देख लो। Sir you are looking handsome today, भाई साहब पढ़ चुपचाप। <laughs> ठीक है, तो यहाँ thank you, thank you so much Hitesh. Now अब आते हैं नोट्स पे। सर हमें नोट्स कैसे मिलेगी? मैंने नोट्स का जो अरेंजमेंट किया है आपको किस तरह से मिलेगी, जिस तरह से आपको पढ़ना है उसके हिसाब से मैंने नोट्स का पूरा मॉडल्स बनाया है। जैसे सबसे पहले तो आपको रेगुलर नोट्स जो ये है, और इस बार हमने न्यू स्कीम के हिसाब से कंप्लीट नोट्स बनाई है और बहुत अच्छे से मैंने ऑर्गेनाइज करके दी है, जिसमें आप बहुत सारा पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन इसमें देखोगे। हाँ बेटा, पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन की शुरुआत 2014 में सीए फाइनल लेवल पे, जहां तक मुझे याद है सीए कोर्स में मैंने स्टार्ट किया था कलर नोट्स और पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन। आज आप सब देखते हो, लेकिन ये स्टार्ट तो 2014 में आप आज एक ऐसे बड़े चार्ट्स देखते हो, ये बड़े चार्ट्स बनाना 2004 में मैंने स्टार्ट किया था, और आज आप बहुत सारे सब्जेक्ट्स के इंक्लूडिंग क्या आईडीटी चार्ट्स और चार्ट बुक यहाँ पे देखोगे। तो ये चार्ट सिस्टम ही जहाँ तक मैंने पूरी स्टार्ट से लेके इस पे बहुत वर्क किया है, और आज नॉट ओनली इन आईडीटी, आप बहुत सारे सब्जेक्ट्स में इसको देखते हो। ठीक है, सो दोस्तों यहाँ पे आपको जो मॉडल मिलेंगे ये दो रेगुलर मॉडल मिलेंगे। ओके, ये दो रेगुलर मॉडल में मैंने वैसे एक भी बना सकता था, पर मैंने दो इसलिए बनाए कि क्या होता है कि आप जब पढ़ने बैठते हो ना, एक पेज पढ़ते हो और फिर देखते हो कितने बाकी है, फिर गया, फिर वापस एक पेज पढ़ते हो फिर देखते हो कितने बाकी है। तो मैंने ये आपकी साइकोलॉजी समझी, क्योंकि ये मैं भी करता था। <laughs> तो मैंने आपकी साइकोलॉजी समझी, तो मैंने कहा कि एक काम करते, बड़ा मॉडल नहीं रखते हैं, नहीं तो क्या है उसका पेज देखने में इतना टाइम जाएगा, पढ़ाई कम पेजेस ही ज्यादा देख रहे हैं। ठीक है, तो ऐसे केस में मैंने स्प्लिट कर दिया मॉडल, सो दैट आप जो है आप जैसे ही देखोगे हाँ इतना ही, बस इतना ही बाकी है, इतना ही बाकी है, बस इतना ही बाकी है। सो, <laughs> यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए तो दो मॉडल, पहले तीन देता था, अब इस न्यू स्कीम में मैं दो दे रहा हूँ। तो दो मॉड्यूल आपको मिलेंगे जीएसटी में, जिसमें सारी अमेंडमेंट कवर कर ली जाएगी, कंप्लीटली अपडेटेड मॉड्यूल आपको मिलेगा। और मैं आपको ये बता दूं, इस बार मैंने बहुत मेहनत की है फाइनल और इंटर लेवल पे, इसको बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज करके यहाँ पे आपको दे रहा हूँ, सो दैट सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में आपको जीएसटी लॉ समझने में आसानी है। ठीक है, दूसरी बात, आपको मजा आएगा मॉडल जब हम देखेंगे पॉइंट वाइज मैनर में तो आपको मजा आएगा। नेक्स्ट बेटा <clears throat> यहाँ पे आ, हम इसमें कितने चैप्टर्स है, क्या है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। ठीक है, उसके बाद में क्वेश्चनर्स, अगर हम क्वेश्चनर की बात करें तो अब देखो क्या हो जाता है, मैंने आपको पढ़ा दिया इस मॉड्यूल में इटसेल्फ मैंने बहुत सारे क्वेश्चन, प्रैक्टिस क्वेश्चंस लिए जो हम यहाँ लिख कर देखेंगे। अगर आपके पास मॉड्यूल है या पहुंच गया होगा या आपने प्रिंट आउट निकाला होगा तो मैं आपको ये बता दूं कि इसमें मैंने P one P two questions लिए हैं जो यहाँ पे हमें राइटिंग प्रैक्टिस में लेना है, ठीक है। तो इसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस तो लिए ही है। इन एडिशन टू दैट मैं आपको कह दूं कि मैंने स्कैनर भी बनाया हुआ है और ये जो स्कैनर है, ओके, ये अभी कवर पेज पुराना है, अभी नया प्रोसेस में है, अपडेट हो रहा है। तो ये स्कैनर बनाया है जिसको हम कहेंगे जीएसटी क्वेश्चन है। इस स्कैनर में और ये क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है? जो मैंने बुक में क्वेश्चंस लिए हैं वो क्वेश्चंस से हम कॉन्सेप्ट को समझेंगे। ये समझ में आया क्या? वो क्वेश्चन से हम कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि कॉन्सेप्ट कहता क्या है, और उसके बाद में एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कैसे आपने प्रेजेंट करने चाहिए। और ये जो आपको क्वेश्चन बुक मिलने वाली है, इसमें मैंने सारे examination questions, RTP questions, mock test paper questions as well as मैंने भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए हैं और आपके न्यू मॉड्यूल के हिसाब से, आई रिपीट द वर्ड, क्या न्यू मॉड्यूल के हिसाब से मैं सारे क्वेश्चंस इसमें कवर करने वाला हूं। और ये अपडेशंस पे है, आगे आने वाले दस दिन में आपको ये भी मिल जाएगा, ठीक है। जो यहाँ ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं बेटा, हो सकता है कि आपको मॉड्यूल वन मिल गया होगा या मिलने में होगा, आने वाले एक दो दिन में आपको मिल जाएगा, डोंट वरी, ओके। तब तक मैंने पहले दो चैप्टर जो है हमारे लॉगिन में दिए हैं, तो आप लॉगिन में यहाँ पे जो है वो चैप्टर डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लेना। इतना कोऑपरेशन आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ। रीजन ये है क्योंकि मैं मॉड्यूल अर्ली नहीं दे सकता था, मुझे सारी अमेंडमेंट्स थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक की उसमें कवर करना है। और इस बार मैं पूरा मॉड्यूल रीऑर्गेनाइज करके दे रहा हूं एज पर our न्यूज की, ओके। तो मैं आपको मेरा शेड्यूल बता दूं कि मैं हमारे फाइनल और इंटर का लगभग सात घंटे क्लास, अब आज से तो सात घंटे हो गया, और उसके बाद भी लगभग छह से सात घंटे मैं नोट्स पे बैठ रहा हूँ, यानी मेरा पूरा दिन पैक है, ओके। तो आपको ये कोऑपरेट करना पड़ेगा। नोट्स आने में जब तक आपको टाइम लगे तब तक आप पीडीएफ रेफर करो, पर आपको आने वाले एक दो दिन में डेफिनेटली नोट्स आ जाएगी। आपके नोट्स से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या डाउट हो गए तो आखिरी के दस मिनट मैं रुकूंगा, मेरी टीम कनेक्टेड रहेगी, आप अपना ऑर्डर आईडी डाल दीजिएगा, ओके। पर मैं कहूँगा आज डाल के फायदा नहीं है, अगर नोट्स नहीं मिली होगी एक दो दिन वेट करो और उसके बाद में आप अपना ऑर्डर आईडी डाल दो तो आपको नोट्स मिल जाएगी, स्पेशली ऑनलाइन में। क्वेश्चनर आपको कब मिलेगा ये पूरा सेट बता दूं। क्वेश्चनर आपको आने वाले दस से पंद्रह दिन में मिलेगा पूरा अपडेट होके। इंस्टीट्यूट का जो नया मटेरियल है उस मटेरियल के सारे क्वेश्चंस उसमें अपडेट हो रहे हैं जो आपको क्वेश्चनर में मिल जाएगा। तो क्वेश्चनर आपको एक मॉडल रहेगा, अप्रोक्सीमेटली थ्री हंड्रेड क्वेश्चंस मैंने अपने क्वेश्चनर में लिए हैं, ओके। और मैं आपको बता दूं आज तक ऐसा नहीं हुआ दो हज़ार से लेके अभी तक कि कोई क्वेश्चन मेरे क्वेश्चन के बाहर रहा है। इसलिए मैं आपको कहूंगा कि एक बार हमारा रेगुलर मॉडल क्लास में हो जाए और क्लास के साथ आप अगर रेगुलर मॉडल कंप्लीट कर लो तो उसके बाद सिर्फ क्वेश्चन और चार्ट पढ़ना, दैट्स इनफ, उसके बियॉन्ड और कुछ नहीं आएगा। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी से कह रहा हूं, कॉन्सेप्ट सारे उसमें कवर्ड रहेंगे। Is it clear? तो एक बार रेगुलर मॉडल हम कवर कर लेते हैं, बाद में तो चार्ट्स और क्वेश्चनर ही देखेंगे जो आपको रिवाइज करना है। सर ये क्वेश्चनर के क्वेश्चंस हम क्लास में डिस्कस करेंगे क्या? बिल्कुल डिस्कस करेंगे। डिस्कस दो तरह से होगा ये क्वेश्चनर। जैसे मैंने प्रैक्टिस क्वेश्चन तो आपसे लिखवा के ले लूंगा, जिसमें आपको प्रेजेंटेशन कैसे करना ये समझ जाएगा। लेकिन ये क्वेश्चनर के रोज मैं तीन क्वेश्चंस आपको होमवर्क दूंगा जो आपको लिखकर लाना है, देख के लिख के लाना है, ठीक है, लिख के लाना है। और फिर मैं आपने लिखने के बाद मैं वो क्वेश्चन रेफर क्लास में करूंगा कि आप मिस्टेक कहां करते हो, अरे समझ में आया ना, और आपका प्रेजेंटेशन कैसे होना चाहिए। और हर आपका प्रेजेंटेशन, बहुत सी बार आप क्या करते हो, बहुत सी बार आपने लॉ में किया होगा या अदर कोई सब्जेक्ट में किया होगा जो थ्योरेटिकल है, डीटी में भी किया होगा, क्वेश्चन देख लिया, हाँ ये आता है, हाँ ये आता है, यहाँ आता है। लेकिन बहुत सी बार उस चीजों को शॉर्ट भी कैसे किया जाता है, क्योंकि टाइम नहीं है आपके पास, टाइम नहीं है पर कंटेंट पूरा कवर करना है। अब कंटेंट पूरा कवर करना है, टाइम नहीं है, और जब रेडीमेड आंसर पढ़ते हो तो वो लंबा दिखता है, बड़ा दिखता है, अरे आया ना। लेकिन वो केस में अब उस आंसर को शॉर्ट कैसे किया जाए ये भी स्पेशली पढ़ा होगा, पर ये मैं तभी पढ़ाऊंगा जब आप डेली बेसिस पे पूरा क्वेश्चन लिख के लाओ, लिख के लाओगे। ये होमवर्क कंपलसरी होगा, नहीं तो मैं क्लास में बैठने नहीं दूंगा, ठीक है। तो जो जो क्वेश्चन मैं कहूँ वो लिख के लाना है, तो ही आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आएगा। चलिए, तो ये क्लास के साथ ही क्वेश्चनर की हम प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद में एमसीक्यू बुक, एमसीक्यू बुक आपको फिजिकल कॉपी नहीं मिलेगी। आपके लॉगिन में, आपका vsmartacademy dot com पे आपका लॉगिन जो क्रिएट होगा उसमें आपको जो है एमसीक्यू बुक पीडीएफ फॉर्म में मिलेगी। हाँ, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि हमारे टेस्ट में, आई रिपीट द वर्ड, क्या टेस्ट में एमसीक्यू बुक की आपसे प्रैक्टिस करवा लूं, ओके, थोड़ा बहुत उसके ऊपर डिस्कशन भी कर लें, सो दैट आप अवेयर हो जाओ कि एमसीक्यू कैसे आते हैं। Done, okay. Now MCQ book की आपको पीडीएफ कॉपी ही रहेगी, आपके लॉगिन में दी रहेगी। नेक्स्ट अब क्या होता है, जैसे मेरा यह मानना है कि आपने कॉन्सेप्ट को समझ लिया, रेगुलर बुक से आपने कॉन्सेप्ट को पूरा समझ लिया। अब उसके बाद एग्जाम में कैसे लिखना चाहिए, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, उसके लिए कौन सी बुक है हमारी, question. Is it clear? Question है, इसकी प्रैक्टिस करना है। लेकिन एक डिमांड होती है और एक डिमांड एग्जाम के दो महीने पहले स्पेशली एकदम सडनली यहाँ पे बम हो जाती है कि सर कुछ शॉर्ट में दो ना, क्योंकि हमने क्लास कर लिए जनवरी एंड तक, फिर 10-15 दिन हमारे वेस्ट हो गए, तो वेस्ट हो गए मतलब रिलैक्स हो गए। ओके, और उसके बाद में आता है कि अब कुछ शॉर्ट में बताओ, फटाफट रिवाइज हो जाए, इतना बड़ा सिलेबस जो है हमारे से कवर करना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा यहाँ पे आपको, मेरे पास अभी चार्ट बुक नहीं है, लेकिन एक चार्ट बुक होती है जिसमें मैंने हमारा मोस्ट ऑफ द कंटेंट यहाँ पूरा जीएसटी 24 पेजेस में खत्म कर दिया है। समझ में आया क्या? अगेन ये चार्ट बुक की शुरुआत मैंने यहाँ की थी, ओके, सीए कोर्स में, और ये चार्ट बुक यहाँ पे मैं बुलाता हूँ और वो चार्ट बुक ओके नीलेश खालून चार्ट बुक घेऊन ये, इंटरचा चार्ट बुक। अब ये जो हम बात करें, अगर प्लीज मेरे पास अगर कोई फॉर्मेट होगा तो मैं ले लेता हूं, जैसे एक मिनट, चार्ट बुक का ये कैसी रहेगी, जैसे चलो एक सीए फाइनल का लेके, जैसा हम प्लीज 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 प्लीज, हाँ, जैसे जो चार्ट हम क्लास में ड्रॉ करेंगे या मैं आपसे ड्रॉ करवाऊंगा, वो चार्ट्स लगभग वैसे ही मैंने चार्ट बुक में लिए। जैसे पहला एक चैप्टर है कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई, चैप्टर 2 से स्टार्ट होगा। वो चैप्टर अगर रेगुलर बुक में देखा जाए तो अराउंड 40 टू 50 पेजेस है, ठीक है। पर इस चार्ट को हम यहाँ पे खत्म करने वाले हैं कितने, 3 पेजेस में। और जब आप ये चार्ट पढ़ोगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि मैंने जो है सारा कंटेंट इसमें कवर कर लिया है, कवर कर लिया है। तो फिर कोई नालायक ये कह रहा होगा तो बेटर वे सर फिर चार्ट बुक ही पढ़ाओ, हाँ ये रेगुलर बुक क्यों पढ़ा रहे हो, हमको क्यों परेशान कर रहे हो? कोई है ऐसा नालायक? नहीं ना, ठीक है। ये चार्ट उनको तभी समझ में आएगा बेटा जब तुमने रेगुलर बुक कंप्लीट किया, ठीक है। तो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या हो जाएगा कि अगर आपने मेरे साथ क्लास में चार्ट्स बनाए, ओके, या फिर आपको जो मैंने होमवर्क दिए और वही चार्ट आप जब रिवाइज करने यहां देखोगे तो आपका इतना फास्ट रिवाइज हो जाएगा ना, मैं आपको सच में कहूं कि आप ये चार्ट सेकंड रीडिंग जब आप फरवरी में ओके स्टार्ट करोगे तो ये चार्ट और क्वेश्चन है, दैट्स इनफ। रेगुलर बुक को हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, पर उसके लिए क्लास के साथ साथ आपको मेरी रेगुलर बुक कंप्लीट करना पड़ेगा। Is it clear? Okay, तो 24 पेजेस में एक दो पेजेस बढ़ सकते हैं क्योंकि कोई चैप्टर, कुछ चैप्टर ऐड हुए हैं अभी 50 मार्क्स के लिए, लेकिन ये 24-25 पेजेस में मैं पूरा आपका जीएसटी खत्म कर दूंगा। Is it clear? तो चलिए, तो ये था रिगार्डिंग टू हम बात कर रहे हैं चार्ट बुक। अब देखो मैंने क्या किया, एक फिर एक कुछ चार्ट, ये भी कॉन्सेप्ट है बिग चार्ट्स कॉन्सेप्ट। ये बिग चार्ट कॉन्सेप्ट क्या है, एक रॉकेट व्यू देता है।
ओके, अगर आप देखोगे तो ये कंप्लीट क्या रॉकेट व्यू देता है। अब सर ये है क्या? ओके, यहाँ पे ये तो हम पढ़ नहीं पाएंगे, ये कैसे पढ़ पाएंगे? ये कुछ नहीं, वॉल पे लगाओ, वॉल पे लगाओ और डेली सिर्फ फ्लो देखते जाओ। ओके, मैं फ्लो, क्योंकि हम चार्ट क्लास में ड्रॉ करने वाले हैं और वही आपको ये चार्ट में फ्लो दिख रहा है। ये चार्ट की खास बात क्या है आपको बताओ क्या? ये चार्ट की खास बात ये है, जैसे ये चार्ट बुक है आपको मिल जाएगी, जिसमें अभी तो ये चार्ट बुक इसमें जो दिया है इंटर का, और इसमें पेज है, पेजेस है 28 है और दो इसमें बढ़ जाएंगे, मतलब 30 के आसपास आपको पेजेस यहाँ पे मिल जाएंगे। अब देखो ये बिग चार्ट का आपको सबसे बड़ा फायदा क्या है, ये जो बिग चार्ट है ना बेटा, यहाँ पे हर चैप्टर, जैसे एक चा, ये चार्ट में मैंने छह चैप्टर्स कनेक्ट किए और छह चैप्टर एक में से कैसे कनेक्टेड है और पूरा जीएसटी लॉ जो है ओके पूरा एक साथ कैसे चलता है, ये सप्लाई कॉन्सेप्ट है तो सप्लाई का वैल्यूएशन कैसे होगा, ओके सप्लाई का वैल्यूएशन कैसे होगा, कलेक्शन कैसे होगा, कौन टैक्स देगा, आईटीसी कैसे मिलेंगे, इतना जबरदस्त फ्लो बना के रखा है कि अगर आप ये चार्ट का फ्लो एक बार देख लो तो आपका हर चैप्टर की कनेक्टिविटी आपको समझ जाती है। बहुत सी बार क्या होता है चैप्टर हो जाते हैं पर चैप्टर कैसे कनेक्टेड है वो समझ में नहीं आता है। तो यहां मैंने हर चैप्टर की कनेक्टिविटी दी है, तो ये चार्ट भी आपको मिलेंगे जो आपको एग्जाम के एक महीने पहले आइदर चार्ट बुक और ये चार्ट्स बहुत काम आ सकते हैं। और ये आप रूम में लगा के रख देना, बस आपने वो फ्लो भी देख लिया कि हाँ ये सप्लाई, ये वैल्यू, वैल्यू से कलेक्शन, फिर कंपोजिशन लेवी, अगर आपने सिर्फ फ्लो भी देख लिया है तो दैट्स इनफ। ओके, मतलब आप कहीं तो भी कॉन्सेप्ट से क्या कनेक्टेड हो। तो ये था रिगार्डिंग टू जो है बेटा हमारा चार्ट बुक। तो इस तरह से आपको पूरा मटेरियल मिलने वाला है। तो आपके बुक सेट में क्या क्या आएगा सभी समझ लो एक बार फिर से। ओके, जो ऑनलाइन स्टूडेंट कनेक्टेड है वो भी एक बार अच्छे से समझ ले कि आपके बुक सेट में क्या क्या आएगा, आने वाला है। तो आपके बुक सेट में आने वाला है क्या, रेगुलर मॉड्यूल, जिसके कितने मॉड्यूल्स हो गए, दो मॉड्यूल्स हो गए। उसके बाद में क्या क्वेश्चनर रहेगा, ओके, और क्वेश्चनर यहाँ एक मॉड्यूल मिलेगा। उसके बाद में वॉल चार्ट, वॉल चार्ट में दो चार्ट्स आपको आएंगे और एक आएगा क्या चार्ट बुक, उसका एक मॉड्यूल आपको इतना मिलेगा और आपको स्टेप बाय स्टेप पढ़ना है। डन। फिर आते डाउट्स, जो मेन क्वेश्चन है आपका, सर डाउट्स कैसे एंटरटेन किए जाते हैं। जो यहाँ पे ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं बेटा, मेरा आपको जो ऐप दिया है उसमें ही क्वेश्चन आंसर आप पूछ सकते हो। मेरे अंडर में एट आर ए है, आर ए मतलब research असिस्टेंट, जो कंप्लीटली ट्रेन है, सीए है, पिछले पांच साल से मैंने उनको ट्रेन किया हुआ है। और वो एट आर ए आपके डाउट्स, मतलब फाइनल लेवल के स्टूडेंट हो, इंटर लेवल के स्टूडेंट हो, वो एंटरटेन करते हैं और आपको जवाब देते हैं। ना अगर आप उनसे, बहुत अच्छी हिरार्की हमने ऐप में मेंटेन करके रखी है, कि अगर आप उससे सेटिस्फाइड नहीं हो तो वो सीनियर आरए के पास जाता है। अगर सीनियर आरए के भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो तो आप लिख सकते हो रेफर टू सर, और वो क्वेरी मेरे पास आती है, उसी ऐप में मेरे पास आती है। तो जहां तक देखा जाए मोस्ट ऑफ द क्वेरी हमारी क्लास में हो जाएगी। पिछले 20 साल से पता है आप पूछ क्या सकते हो, लेकिन मैं क्वेरी सब सॉल्व कर दूंगा क्लास में, पर क्या होता है आपका क्लास में ध्यान नहीं होता है। ओके, फिर क्या जब खुद पढ़ने बैठते हो तब जाता है ध्यान, तब आते हैं डाउट्स। तो वो डाउट्स के लिए बेटा जहां तक देखा जाए आपको ऐप का ही यूज करना पड़ेगा। अगर आप इंस्टा, व्हाट्सएप या अदर Social Media पे डाउट्स पूछ रहे हो तो उस एंटरटेन हो जाते हैं, पर उसको टाइम लगता है। ऐप में पूरा 8 लोगों का टीम प्लस मैं कनेक्टेड होता हूं, तो इमीडिएट बेसिस पे आपको आंसर आ जाता है, विद इन 24 आवर्स आपको आंसर मिल जाता है। Is it clear? Okay, तो मैं ये कहूंगा कि जब भी आप कोई डाउट्स पूछो, Social Media अवॉइड करना, हमारे ऐप से ही पूछना। दूसरी बात, यहाँ पे डाउट में जितना हो सके वॉइस मैसेज डालना, क्योंकि आप क्या टाइप करते हो शायद आपको भी नहीं समझ में आता होगा बहुत सी बार। ओके, इतने शॉर्ट फॉर्म आप यूज करते हो, तो वॉइस मैसेज से ही आप अपने डाउट्स पूछो। Is it clear? चलिए, तो ये डाउट से रिलेटेड हम देख रहे हैं। फिर Telegram ग्रुप जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके लॉगिन में मैंने स्टडी ग्रुप दिया हुआ है, आपके vsmartacademy.com पे लॉगिन में स्टडी ग्रुप दिया है, उसमें Telegram ग्रुप की लिंक दी है जो आपको ज्वाइन करना है। अब थोड़ा मैं प्रोसेस ऑनलाइन स्टूडेंट्स के लिए बता दूं, अगर आपने vsmartacademy.com पे लॉगिन नहीं क्रिएट किया है तो आपको क्रिएट करना पड़ेगा। सर उसकी मेथड क्या है? तो आपने हो सकता है कि हमारे एसोसिएटेड चैनल पार्टनर्स या कोई फ्रेंचाइजी से कोर्स बाय किया होगा, तो आपको vsmartacademy.com पे आना पड़ेगा और उसमें लॉगिन पे जाना पड़ेगा। लॉगिन में, क्रिएट लॉगिन में आपको अपना ओरिजिनल ईमेल आईडी ऐड करना पड़ेगा, जो ईमेल आईडी से आपने परचेस किया है, और वहां रीसेट पासवर्ड करना पड़ेगा। जैसे ही आप रीसेट पासवर्ड करोगे, पासवर्ड ऐड करके, पासवर्ड ऐड करके, वैसे ही आपका लॉगिन हमारे वी स्मार्ट एकेडमी के इसमें बन जाएगा और आपके लॉगिन में स्टडी ग्रुप लिंक ओके आपको मिल जाएगी, जिसमें Telegram चैनल लिंक दी गई है। जो यहाँ फेस टू फेस क्लासेस कर रहे हैं, ओके, तो वो स्टूडेंट के लिए मैं यहाँ प्रिंट आउट लगा दूंगा, ओके, क्यूआर कोड लगा दूंगा, वो क्यूआर कोड स्कैन कर ले, ओके, और यहाँ पे क्या ये ग्रुप को ज्वाइन कर ले। ओके, कोशिश करना कल के कल ज्वाइन कर ले, क्योंकि जितने भी मेरे कम्युनिकेशन हो या कभी छुट्टी देना पड़े, कभी क्या देना पड़े, ये सारा डिटेल्स किस में आएगा, Telegram ग्रुप में ही आएगा। आपका और मेरा कम्युनिकेशन का एक ही जरिया है और वो है Telegram ग्रुप, ठीक है। नाउ अब ये आपको मस्ट ये Telegram ग्रुप ज्वाइन करना है। <clears throat> चलो, ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे आपके जितने भी डाउट्स और क्वेश्चंस आ सकते हैं उससे रिलेटेड एक जनरल इंट्रोडक्शन। मुझे पता है कि आज का क्लास थोड़ा लेट हो गया और आपका थोड़ा ब्रेक का भी टाइम हो गया है, तो हमारा क्लास रोज 8 टू 11 रहेगा। सुनो, रोज क्या 8 टू 11 रहेगा, जिसमें ब्रेक रहेगा 10 टू 15 मिनट्स।
यस और नो? 10 टू 15 मिनट्स ब्रेक रहेगा और यहाँ ब्रेक अराउंड 9:40 के आसपास होगा। मैं 15 मिनट में क्लास स्टार्ट कर दूंगा डोर को क्लोज करके, इसलिए जो बाहर रह गए वो रह गए। यस और नो? 15 मिनट से ज़्यादा ब्रेक एक्सटेंड नहीं होगा। तो अभी आप एक काम करो, ब्रेक लो 10 मिनट का एक, okay, condonation of delay 5 minutes, ठीक है। तो ऐसे टोटल कितना, 15 मिनट्स का। फिर हम स्टार्ट करेंगे हमारा डिस्कशन ऑन क्या, जीएसटी। ओके, तो चलिए, हाँ, नोटबुक के बारे में मैं बाद में बताता हूँ, ब्रेक के बाद बताता हूँ कि आपको कितनी नोटबुक मेंटेन करनी है। Okay, come back within 15 minutes. Hello, चलिए, अब, अ, यहाँ पे कुछ क्वेरीज और आई है तो वो मैं एंटरटेन करना चाहूँगा। और सबसे पहले sir total number of lectures कितने रहेंगे? तो हमारे टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स जाएंगे अराउंड 50 टू 55, ठीक है। तो 50 टू 55 जो है ये हमारे टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स हो गए। अगर, अ, <clears throat> संडे की क्लास को एक्सक्लूड कर दे, पहले 3-4 संडे तो छुट्टी रहेगी, फिर देखेंगे, ठीक है। तो हमारा सिलेबस अप्रोक्सीमेटली जनवरी एंड तक खत्म हो जाएगा। तो सिलेबस हमारा खत्म हो जाएगा जनवरी एंड तक। 50 टू 55 क्लासेस, जिसमें हम इफेक्टिव टाइम अगर देखें, हम इफेक्टिव टाइम देखें तो यहाँ पे मॉर्निंग 8 टू 11 क्लास होगी, जिसमें 15 मिनट्स का ब्रेक रहेगा, ठीक है। तो 2 घंटा 40 मिनट 45 मिनट एक इफेक्टिव हमारी क्लास होगी, स्पेशली ऑनलाइन स्टूडेंट्स के हिसाब से। सर ये क्लास की हम स्पीड बढ़ा सकते हैं क्या? स्पीड वही बढ़ा सकते हैं जो ऑनलाइन डाउनलोड करके देख रहे हैं, ठीक है। जो फेस टू फेस देख रहे हैं या जो लाइव स्ट्रीमिंग में देख रहे हैं वो कैसे फिर स्पीड बढ़ाएंगे। नाउ सर डेमो लेक्चर्स कितने रहेंगे यूट्यूब पे? तो डेमो लेक्चर 5 से 7 लेक्चर्स रहेंगे जो यूट्यूब पे रहेंगे। हाँ, आपके सवाल हो गए कि सर ये लॉगिन कैसे क्रिएट करना, Telegram लिंक कैसे ज्वाइन करना, मैंने आपको बताया है, पर उसके बाद भी आपका क्वेश्चन होगा तो आपको कल के वीडियो में, जब कल हमारा यूट्यूब पे वीडियो होगा तो उसके डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो अटैच कर दूंगा जिसमें आपने vsmartacademy पे लॉगिन कैसे क्रिएट करना है और Telegram ग्रुप कैसे ज्वाइन करना है वो भी मैं आपको वहां पे बता दूंगा। तो कल की, आज तो नहीं बेटा, पर कल के इसमें मैं जो है आपको लिंक अटैच करके दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। नाउ सर हम CMA inter कर रहे हैं या CS inter कर रहे हैं तो क्या ये बैच अप्लीकेबल है? मैं आपको ये बता दूं, CMA inter न्यू स्कीम में सिर्फ जीएसटी है, 50 मार्क्स का है और एग्जैक्टली सिलेबस क्या सेम है, उनको कस्टम्स नहीं है। तो जो CMA inter न्यू स्कीम में है उनको एग्जैक्टली चैप्टर भी सेम है, वर्ड टू वर्ड सेम है, इसलिए आप ये क्लास सिर्फ ca inter नहीं, CMA inter की भी है, as well as CA, CS executive exactly same chapter है जीएसटी के, तो वो भी ये क्लास रेफर कर सकते हैं। हाँ, जो CMA inter old scheme में है उनको GST as well as customs दोनों भी है, तो जीएसटी तो यही सिलेबस है जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। जहां तक कस्टम्स की बात है तो कस्टम्स के आपको सेपरेट लेक्चर प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसका एक वीडियो कस्टम्स के लेक्चर्स आपको कब प्रोवाइड होंगे, कैसे प्रोवाइड होंगे, नोट्स क्या मिलेगी, आपको जो भी CMA inter old syllabus old scheme में है उनको मेरा व्हाट्सएप पे एक वीडियो आएगा आने वाले दो तीन दिन में, जिनके कस्टम के बारे में उनको बता दूंगा कि उनका कैसा होगा। जहां तक जीएसटी का सिलेबस है, it's my humble request, please don't talk in between. Okay, जहां तक जीएसटी के सिलेबस की अगर हम बात करें तो जीएसटी का सिलेबस एग्जैक्टली सेम है। सर संडे क्लास होगी क्या? आपको पहले बता दूं, पहले तीन संडे क्लास नहीं है, ठीक है, पहले तीन संडे क्लास नहीं है, हो सकता है फोर्थ संडे भी नहीं है, पर बाद में सिलेबस को देखकर, आपका कोऑपरेशन देख के और आपने कम से कम टाइम पास किया है, इस चीजों को ध्यान में रखते हुए हो सकता है कि संडे को छुट्टी मिल जाए, लेकिन तुमने ज्यादा ही टाइम पास कर दिया तो तुम्हारा नुकसान, इसमें तेरा घाटा नहीं। उसके बाद में मैं आपको ये बता दूं कि ये ये तो ठीक है Sunday class, course finishing date क्या है? तो कोर्स फिनिशिंग डेट हमारी जनवरी एंड रहेगी। लगभग आपके सेकंड ग्रुप के classes as well as GST का क्लास आपका जनवरी एंड तक खत्म हो जाएगा। और सच में टैक्सेशन का सिलेबस बहुत ज्यादा है as compare to marks. No doubt हमारे काउंसिल में ये डिस्कशन किया था मैंने भी, और बोर्ड ऑफ स्टडीज में मैंने कहा था कि आप मैंने ये डिस्कशन रखा था कि सिलेबस इतना ज्यादा है कि वेटेज ऑफ मार्क्स बहुत कम है, ये दोनों सब्जेक्ट अलग अलग हंड्रेड मार्क्स के होने चाहिए थे, पर ठीक है इंस्टीट्यूट ने नहीं माना, what ever it may be, पर चलो कोई बात नहीं, वो हंड्रेड हो या फिफ्टी हो, ओके पढ़ना तो है। और जीएसटी तो अपने को बहुत अच्छे से पढ़ना है, टोटली प्रैक्टिकल ओरिएंटेड। सर एक सवाल है, आप जीएसटी पोर्टल वगैरह, जो जीएसटी पोर्टल होता है ऑनलाइन पोर्टल, क्लास में लोगे क्या? बिल्कुल लूंगा, क्लास में जीएसटी पोर्टल लूंगा, किस तरह से हैंडल किया जाता है सारी चीजें नहीं समझा सकते इंटर लेवल पर, पर जो जो मैं समझा सका वो जरूर आपको समझाऊंगा। रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है, आपको मैं प्रिंट आउट प्रोवाइड करूंगा जीएसटी पोर्टल की प्रिंट आउट, और वहां पे डेटा कैसे लेना, जीएसटी का रजिस्ट्रेशन कैसे करना, ये प्रैक्टिकली हम देखेंगे, मजा आएगा आपको बहुत। ठीक है, मैं फिर से कह रहा हूं कि मेरा क्लास जैसे जैसे आगे बढ़ता है वैसे वैसे ज्यादा सब्जेक्ट में मजा आता है। ठीक है, उसके बाद में लेक्चर अपलोडिंग कब कैसे होगी? जैसे ही ग्यारह बजे लेक्चर हो गया, आपकी अपलोडिंग एक बजे तक हो जाएगी, एक या दो बजे तक लेक्चर अपलोड हो जाएगी, ज्यादा से ज्यादा शाम को, कभी कोई सिचुएशन रही तो, तो आपको सेम डे लेक्चर्स मिल जाएंगे, सो that आप नेक्स्ट डे लाइव स्ट्रीमिंग में या फिर फेस टू फेस कंटिन्यू कर सकते हो। ठीक है, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि दो बजे तक अपलोड कर दूं। ठीक है, इतने सवाल तो थे अभी। <clears throat> अब सर ये नोटबुक बताओ कितनी नोटबुक मेंटेन करनी है। एक नोटबुक आपको तो जो मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन करवाऊंगा उसके लिए मेंटेन करनी है। अरे समझा नहीं समझा? जहां तक चार्ट्स ड्रॉ करना है तो वो मैंने अपने बुक में ही स्पेस दिया है चार्ट्स के लिए, तो अपने बुक में ही चार्ट्स ड्रॉ करना है। प्रैक्टिस क्वेश्चन कैसे लिखा जाता है उसके लिए एक नोटबुक मेंटेन करनी है और एक डायरी मेंटेन करना है रफ वर्क के लिए। कभी मैं कहूँ कि मेरे साथ इन्वॉल्व हो जाओ, ये डायग्राम निकालो, चलो रफ, ओके नींद आ रही है, या फिर थोड़ा थेरी सब्जेक्ट है तो कभी कभी थोड़ा लेक्चर बोरिंग भी हो जाता है। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में आपका इन्वॉल्वमेंट करने के लिए एक रफ डायरी रखो और नोटबुक आप एक ही रखो। अब कोई नालायक ये पूछेगा कितने पेजेस की, ठीक है, नोटबुक कितने पेजेस की होगी, तो मैं ये कह दूं कि नोटबुक आपकी 200 पेजेस मोर देन इनफ, उससे ज्यादा आपको मेंटेन करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, बाकी सब मैंने नोट्स में स्पेस रखा हुआ है, सिर्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए आपको नोटबुक यहां पे रखना है। ना मैं ऑनलाइन देख रहा हूं कि सर ये डाउट कहां पूछे जाएंगे। आप, आपको यहाँ पे लैपटॉप के लिए इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर ऐप और मोबाइल का ऐप दोनों मिलते हैं, जिसमें आप लेक्चर देख सकते हो। तो जो मोबाइल का ऐप आपको मिलता है वो मोबाइल के ऐप में ही एक टैब है question and answer, okay, Q and A. Q and A का मतलब आपके डाउट्स क्वेश्चंस आप उसमें पूछोगे। सर ये ऐप कहां से डाउनलोड करना है, तो आपके लॉगिन में vsmartacademy.com के लॉगिन में वो ऐप के दोनों लिंक दिए है, लैपटॉप में इंस्टॉलेशन करना है एज वेल एज मोबाइल, तो आपके लॉगिन में आपको मिल जाएगा विथ की, की के साथ मिल जाएगा। जो भी स्टूडेंट्स को इससे और कुछ डाउट्स हो गए तो साढ़े दस बजे से लेके, सॉरी टेन फोर्टी से लेके तो ग्यारह बजे तक आप अपने ऑर्डर आईडी और preferable time for call, okay, कोई भी मतलब नोट्स का इश्यू होगा, इंस्टॉलेशन का इश्यू होगा, व्हाट एवर इट मे बी, तो आपका ऑर्डर आईडी सिर्फ दो इंफॉर्मेशन देना है, order ID and preferable time. मेरी टीम कनेक्टेड है, मेरी टीम आपका ऑर्डर आईडी लिख लेगी और आपके प्रिफरेबल टाइम पे आपको कॉल बैक करेगी। ठीक है, तो पर मैं इतना ही कहूंगा कि किसी को कोई दिक्कत नहीं जाएगी, आपकी कन्वीनियंस ही मेरी प्रायोरिटी है। ओके, आने वाले दो तीन दिन पेशेंस रखना, जो भी ऑनलाइन स्टूडेंट्स कनेक्टेड है उनके सारे इश्यूज रिजॉल्व कर दिए जाएंगे। जो फेस टू फेस स्टूडेंट्स है वो नीचे ऑफिस में जाओ, ऑफिस में टीम है, वो आपके कोई भी इश्यू होगा इंस्टॉलेशन का वगैरह तो वो रिजॉल्व कर देगी। डन? ओके, तो चलिए अब यहाँ मेरे ख्याल से आपके सारे डाउट्स मैंने एंटरटेन कर लिए हैं। ओके, ये मोए मोए वाला डाउट नहीं समझा मेरे को। ओके, यहाँ चलिए, कितने पेजेस लगेंगे? 200 पेजेस की नोट्स बनाना पड़ेगा, 200 पेजेस का। चलिए, हाँ, नोट्स, नोट्स बनाना चालू है। अप्रोक्सीमेटली आपको चैप्टर्स अभी फिक्स होना बाकी है क्योंकि अभी पहले ही मॉडल बना है, लेकिन अप्रोक्सीमेटली 17 चैप्टर्स जो है आपको रहेंगे, जिसमें हम अगर अभी नोट्स ओपन करें तो मॉड्यूल 1 में मैंने जो है कितने चैप्टर्स कवर किए? हाँ, 6 चैप्टर्स। तो 16 से 17 चैप्टर्स रहेंगे और वो इतने चैप्टर्स हमको करने हैं। मैं सच में कह दूं कि डरना मत, इतने नंबर ऑफ पेजेस, चैप्टर वगैरह, जीएसटी बहुत इजी है। एक बार सिर्फ मेरे से समझ लो, फिर आपका काम चार्ट और क्वेश्चनरी करेगा। यानी लगभग 30 पेजेस के चार्ट में पूरा जीएसटी हमारा बहुत अच्छे से हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए पहले चैप्टर पे आते हैं, सभी आ जाओ, चैप्टर 1 पे आ जाओ। सर थोड़ा चैप्टर का बैकग्राउंड बताइए, मैं बताऊंगा, पर अभी चैप्टर 1 पे आ जाओ। ओके, और chapter 1 basic concept of indirect taxes and constitutional levy of क्या, जीएसटी। सभी कनेक्ट हो गए? चलो चलो, आप कोई बात नहीं करेगा please, I need your 100% attention. ऐसा समझो कि आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हो और योर लाइफ ऑन स्टेक, समझ में है ना? तो यहाँ पे आपको अच्छे से पढ़ना है और मेरे साथ सारे कॉन्सेप्ट को एब्जॉर्ब करना है। देखो बेटा, आप मेहनत कर रहे हो, आपके मम्मी पापा ने भी बहुत मेहनत की है, बस अब ये आखिरी के 2 महीने लेक्चर्स कर लो अच्छे से और क्लास के साथ साथ ही पढ़ाई कंप्लीट करो, रिजल्ट आपका डेफिनेटली पॉजिटिव आएगा। यस और नो? मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ है। सो आर यू रेडी? तो चलिए, अब यहां पे अगर हम यहां देखते कॉन्स्टिट्यूशनल लेवी, कोई भी एक्ट स्टार्ट करने के पहले कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है भाई, वो एक्ट जन्मा कहां से, कॉन्स्टिट्यूशन कहता क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। अब आते हो यहां पे, तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, concept of tax and objective of levy, difference between direct and indirect taxes, constitutional provision pertaining to levy of taxes, what are the principles of indirect taxes and how indirect taxes are administered in a country. Sir कुछ नहीं समझा अंडरलाइन के अलावा, ठीक है, उतना ही समझा तो इनफ है, ठीक है। Next, basic concept of GST, constitutional authority, ITC के बेसिक्स हम इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब देखो यहां पे मैं नेक्स्ट पेज पे आ जाऊं, सर आपका पहला क्वेश्चन, व्हाट इज टैक्स? अब ये बच्चों जैसी बात हुई, ठीक है। टैक्स आप डायरेक्ट टैक्स में पढ़ चुके हो। एक सवाल आ सकता है आपका कि सर मेरा डायरेक्ट टैक्स हुआ ही नहीं, मैंने पीडी लिया था और पीडी देखना हुआ ही नहीं, फिर आज मुझे जाग आया कि जाने तो डीटी नहीं, पहले आईडीटी अच्छे से कर लेते हैं। ओके, अब जो हुआ सो हुआ, पीडी देखना हुआ नहीं हमारा डीटी का, तो क्या हम आईडीटी से अच्छे से पढ़ सकते हैं? बिल्कुल। डीटी और आईडीटी का कोई कनेक्शन नहीं है, प्रोवाइडेड that बस एक ही कनेक्शन है, दोनों एक सब्जेक्ट में है। समझ में आया क्या? बाकी कोई दूसरा कनेक्शन नहीं। इसलिए जो भी आपने डीटी में पढ़ा, आईडीटी के लिए भूल जाओ, एग्जाम के लिए नहीं, फॉरगेट इट। डीटी अलग एंड आईडीटी। तो आप आईडीटी जहां तक डीटी नहीं भी किया होगा तो भी आईडीटी आप अच्छे से कर सकते हो। जहां तक वर्ड टैक्स की बात है, डीटी में आपने पढ़ा होगा tax, the word derived from क्या? Taxo. It is mandatory financial burden impose on individual और लीगल एंटिटी। अब ये मैंडेटरी फाइनेंशियल बर्डन, इसको मजाक में मैं कहता हूं लीगल हफ्ता। हफ्ता दो टाइप के होते हैं। कौन से दो टाइप के होते हैं? नॉन लीगल प्रोटेक्शन मनी और एक होता है लीगल। गवर्नमेंट को पैसा चाहिए भाई, गवर्नमेंट को पैसा चाहिए किस लिए? तो इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन, हेल्थ, मिस, ओके, मिलिट्री वगैरह, डिफेंस, गवर्नमेंट को पैसा चाहिए। तो गवर्नमेंट जो है ये एक तरह का टैक्स इंपोज करती है, मैंडेटरी बर्डन डालती है, जिसे मैं कहता हूं लीगल हफ्ता। Is it clear? Okay, यहाँ पे it is nothing but the money that people have to pay to the government which is used to provide public services. Sir ये बताइए कि यहाँ पे ये जो है एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं, पढ़ने के लिए अच्छा, क्योंकि कैसा है चैप्टर का स्टार्ट हो रहा है, लगना चाहिए स्टार्ट हो रहा है, टैक्स आने क्या, ओके, पर एग्जाम के लिए ये भी कोई भी आपको लर्न करने की जरूरत नहीं है। डन। अब यहाँ जहां तक देखा जाए, what is the need of taxes? Government को पैसा चाहिए infrastructure, education, health, military, defence और अदर सोशियो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव के लिए जो पैसा गवर्नमेंट टैक्स के फॉर्म में लेती है। अब दो टाइप के टैक्सेस होते हैं, बताओ कौन से दो टाइप के? Direct tax and indirect tax. Mic है स्टूडेंट्स के? मुझे डिफरेंस बताओ। ओके, जो ऑनलाइन कनेक्टेड है वो बताओ, जो ऑनलाइन कनेक्टेड हो वो भी बताओ डिफरेंस बिटवीन। हाँ,
Direct tax is levied on income and GST is levied on goods and services.
पहला डिफरेंस आया कि direct tax is levied on क्या? Income activities, and indirect tax is on goods और सर्विसेज। ठीक है, और दूसरा डिफरेंस,
जीएसटी जो है वो डिफरेंट
हाँ, मैं अभी ये स्टूडेंट्स के को इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मुझे सुनने आएगा, माइक रेडी होते ही मैं उधर आऊंगा, ठीक है, प्लीज तो बैठ जाओ। जीएसटी जो है, हम जीएसटी के जगह अभी बोलेंगे इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। डायरेक्ट टैक्स आपने क्या बोला? Direct tax is on same person, तो indirect tax is transferable, payable by another person, ठीक है। और थोड़ा जोर से बोलना।
Direct tax rates are same, uh, different for each every individual and GST rates are same for every individual. One particular
I am not agree with this discussion because GST rates might be different. हाँ, you can say that direct tax is uh, direct tax rate on rate based on income, total income. Okay, and indirect tax based on products. ठीक है, ओके. और
डायरेक्ट टैक्स टैक्स पेयर पे बर्डन क्रिएट करता है, इसको लगता है टैक्स पे करने में बर्डन और इनडायरेक्ट टैक्स में जो टैक्स पेयर है उस पर बर्डन नहीं।
डायरेक्ट टैक्स बर्डन क्रिएट करता है, पर इनडायरेक्ट टैक्स में बर्डन ट्रांसफर होता है। चलिए, कोई ये बोलेगा direct tax progressive in nature, indirect tax क्या रिग्रेसिव इन नेचर, ऐसे कुछ वर्ड पढ़े थे आपने। पर भाई साहब मेरा सवाल आपसे एक अलग है, कोई अभी ऑनलाइन क्वेश्चन नहीं पूछेगा, नेक्स्ट ट्वेंटी मिनट्स मुझे कोई क्वेश्चन नहीं आना चाहिए, पूरा ध्यान चाहिए, हंड्रेड परसेंट अटेंशन सर, उसके बाद उसके बाद भी ठीक है। अब यहां पे ध्यान से सुनिएगा, हुआ क्या भाई, ये डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स ये वर्ड्स आए कहां से? कोई ऐसा तो नहीं हुआ होगा कि कोई मेडिटेशन में बैठ गया, आंखें खोली और आज से डायरेक्ट टैक्स लगा दो, फिर वापस मेडिटेशन बैठ गया और आंखें खोली आज से इनडायरेक्ट टैक्स लगा दो, ऐसा तो नहीं हुआ होगा। कुछ तो ऐसा हुआ होगा जिससे ये सिस्टम डेवलप हुए होंगे। अरे आया ना, चलो उस बेस को पकड़ते हैं। ओके, ये आपने कहा कि direct tax income earning activity, indirect tax on goods और सर्विसेज, बट ये आए कहां से? Okay, direct tax progressive nature, indirect tax क्या रिग्रेसिव। ये ठीक है, आपने वर्ड्स पढ़ लिए, अच्छे लगे, सब कुछ ओके, ये समझ में आया क्या? लेकिन ये जन्मे कहां से, ये समझ में आया क्या? तो लो, चलो उस बेस को पकड़ते हैं, उस फाउंडेशन को पकड़ते हैं। सबसे पहले आता हूं मैं इनडायरेक्ट टैक्स में हमारे ये एग्जाम्पल पे, और इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम में कैसा आया? पुराने जमाने की बात है, सिस्टम ऑफ मोनार्की थी, गवर्न बाय किंग्स, ठीक है। तो पहले अगर कोई बिजनेसमैन अदर किंगडम का इस किंगडम में बिजनेस करने आ रहा है तो उसको वहां के राजाओं को गिफ्ट देना पड़ता था।
तो ही वो बिजनेस कर सकता था। अरे है ना, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी आपने सुना होगा, गिफ्ट दे के खुश किया और फिर कंट्रोल कर लिया। अरे यार, यार पहले ये कहा गया कि हम बिजनेस करने आ रहे हैं, हम सिर्फ बिजनेस करेंगे, बाद में कंट्रोल कर लिया। अरे यस और नो। सो दोस्तों, पहले एक सिस्टम डेवलप था कि कोई भी बंदा ओके अगर दूसरे के किंगडम में आ रहा है और बिजनेस करने आ रहा है तो पहले वहां के राजाओं को खुश करना पड़ता था, गिफ्ट देना पड़ता था। And this customary practice of giving gift formalise into a tax. ये समझ में आया क्या? Formalise into a tax. Let's take example. ये जो है, ये अपने अनाज की एक हजार बैग्स जो है वो एक हजार बैग्स लेके आ रहा है। ओके, वो एक हजार बैग्स लेके आ रहा है और यहां बेचना है उसको दूसरे किंगडम में। अब उसमें से उसने यहां पे हंड्रेड बैग्स किंग को गिफ्ट दे दिया कि भाई मुझे बिजनेस करने दो आपके एरिया में, हंड्रेड बैग्स हम गिफ्ट देते हैं आपको। बची कितनी उसके पास? नाइन हंड्रेड बैग्स। मुझे आपसे ये पूछना है, जैसा मैं यहाँ पे एक सवाल ऊपर रखा है और वो मैं ले रहा हूँ। ओके, ये हमारे किंगडम में कौन आ गया? हाँ, तो जहां तक देखा जाए, नहीं जमाना इस किंगडम का है आजकल। हाँ <laughs> जहां तक देखा जाए तो हाँ, मैं थोड़ा मिक्स हूँ, हाँ, ओल्ड थॉट यानी old school as well as new school. Okay, मेरा भी ट्रांजिशन फेज है बीस साल में, मैं ये मेरा फोर्थ फेज है जहां मैं स्टूडेंट को थोड़ा अलग देखता हूँ, पहले फेज वाले अलग, दूसरे फेज वाले अलग, अब तुम्हारा अलग ही अलग। <laughs> ठीक है, तो अब यहाँ पे Mister Viru, a merchant of food grain, he want to do a business. पढ़ो मेरे साथ, he want to do a business in the kingdom of King Gabbar Singh. मन में पढ़ो। He has bought one thousand bags from his village for business of costing. कितनी कॉस्टिंग दी है? One lakh. He has given hundred bags to King Gabbar Singh as a gift for having permission to do business in his kingdom. He started his business in the kingdom of क्या? Gabbar Singh. What the price he will charge to customer, ये हाईलाइट करो अगर आपके पास नोट्स है तो। Okay, if you want to earn the profit of ten percent over क्या कॉस्ट। अब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा, अगर ये हंड्रेड बैग्स गिफ्ट दे रहा है तो इसके पास कितनी बची? नाइन हंड्रेड। तो अब इसकी एक हजार बैग की, एक हजार बैग्स की कॉस्टिंग थी, कितनी कॉस्टिंग थी बोलो? वन लाख थी, पर उसमें से सौ तो उसने फ्री दे दिया, बिजनेस करने की परमिशन ली। यस और नो? तो अब मुझे बताओ नाइन हंड्रेड बैग्स की कॉस्टिंग कितनी है?
Nine thousand, ninety thousand.
नहीं, ओके, अब अगर आपको कॉस्टिंग प्रिंसिपल याद है, कॉस्टिंग प्रिंसिपल याद है, तो ये मुझे ये बताओ कि वो हंड्रेड बैग जो उसने गिफ्ट दिया उसका पैसा किससे रिकवर करेगा बिजनेस करते वक्त? कस्टमर से। बिजनेस कर रहा है भाई, तो उसकी कॉस्ट भी इधर ऐड हो जाएगी। चलो मैं ऐसा एलोकेट करता हूं, नाइन हंड्रेड बैग्स का कितना हुआ? नाइन हंड्रेड, सॉरी नाइन्टी थाउजेंड, और जो हंड्रेड बैग्स दस हजार कॉस्टिंग की फ्री दिया, अब वो दस हजार तो उसको कॉस्ट लगी, वो किससे रिकवर करेगा? मतलब ये हुआ यहां पे अगर जो कस्टमर को जब वो माल बेचेगा, अरे ये सर नो, तो उसकी नाइन हंड्रेड बैग्स, ओके नाइन हंड्रेड बैग्स की कॉस्टिंग कितनी है? नाइन्टी थाउजेंड, और, और जो हंड्रेड बैग्स फ्री दिया उसकी भी वो कॉस्ट ऐड कर देगा, अरे उसकी भी कॉस्ट ऐड रिकवर करेगा। तो टेन बैग्स, ओके, जो उसने क्या दिया, फ्री दिया, किसको दिया? किंग को, ओके, वो भी उसकी भी कॉस्ट ऐड कर देगा, कितना? टेन थाउजेंड। तो मुझे बताओ नाइन हंड्रेड बैग्स का टोटल कॉस्ट कितना हुआ? हाँ, वन लाख हुआ, प्लस उसका मार्जिन कितना है? टेन परसेंट, तो प्रॉफिट कितना हुआ? टेन परसेंट है टेन थाउजेंड, कितने में बेचेगा? वन लाख टेन थाउजेंड। मतलब कोई भी देखो, देखो एक जन्म हो रहा है एक चीज का, कोई भी प्रूडेंट बिजनेसमैन, सुनिएगा, कोई भी क्या प्रूडेंट बिजनेसमैन, ओके, अगर उसको कुछ टैक्स के फॉर्म में देना पड़ा, परमिशन के फॉर्म में देना पड़ा, तो वो खुद टैक्स बेयर नहीं करता है, वो कस्टमर को रिकवर कर लेगा। That means burden pass on. समझा या नहीं समझा? दैट मींस बर्डन पास। तो इनडायरेक्ट टैक्स कोई अभी का नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स ये सालों से, दो हजार तीन हजार साल पहले से जब ये प्रैक्टिस चालू थी, ओके, तब से जो भी गिफ्ट दिया जा रहा है, किंग को दिया जा रहा है, उसका कस्टमर से रिकवर कर लेना and burden pass. It's a business tax. I repeat the word, क्या? बिजनेस टैक्स। अभी से ये डोर बांध दो, ये बिजनेस टैक्स है। और ये बिजनेस टैक्स जो है, ओके, बिजनेस करने के लिए जो पैसा लग रहा है, कॉस्ट लग रही है, खर्चा लग रहा है या टैक्स दिया जा रहा है, आज बस आप इस ये जो दस बैग किंग को दिया, इसके नाम पे जीएसटी कर दो। बिजनेस करने के लिए गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ रहा है, अरे आया ना, और वो टैक्स कौन सा? जीएसटी देना पड़ रहा है, and burden pass on to the customer. I hope you understood. तो आईडीटी कोई ऐसा मेडिटेशन से नहीं जाना हुआ कि कोई उठा और कह दिया आज से आईडीटी लगा दो, ये प्रैक्टिस पहले से चालू है और ये ट्रांसफरेबल बर्डन पहले से चालू है क्योंकि ये बिजनेस टैक्स है। लेकिन अब सवाल है कि सर फिर अब आपके मैं अकाउंटिंग प्रिंसिपल देखना चाहूंगा कि आपके accounting read with income tax कितने स्ट्रांग है। मुझे ये बताओ, अगर समझ लो कोई यहां पे मैन्युफैक्चरर है, ट्रेडर है, सर्विस प्रोवाइडर है, कोई भी होगा, एम मतलब मैन्युफैक्चरर, टी मतलब ट्रेडर, एसपी मतलब सर्विस प्रोवाइडर।
हाँ, अब ये, ये जो गुड्स बेच रहा है या सर्विसेज दे रहा है, इसके कस्टमर को दे रहा है, वैल्यू कितनी है समझ लो, वैल्यू हम लेते हैं वन लाख, वैल्यू वन लाख, और उसके ऊपर बिजनेस टैक्स लगा। अभी मैं जीएसटी वर्ड यूज नहीं करूंगा, अभी मैं वर्ड कौन सा यूज करूंगा, बिजनेस टैक्स। फिर धीरे धीरे जीएसटी पे आएंगे, अरे हाँ है ना। उसके पहले था एक्साइज, सेल्स टैक्स, वैट, अरे है ना, और अभी कौन सा, जीएसटी। इसलिए जस्ट टैक्स वर्ड यूज करते हैं। उसके ऊपर टैक्स लगा एट द रेट टेन परसेंट, कितना हुआ, टेन थाउजेंड। तो मैकेनिज्म कैसा होता है, मैकेनिज्म होता है कि ये इनवॉइस बनाता है, इनवॉइस में लिखता है प्राइस वन लाख एंड टैक्सेस, फिर वो जीएसटी हो कोई भी हो, टैक्सेस टेन थाउजेंड, ये कस्टमर को पास ऑन कर देता है और बाद में ये गवर्नमेंट को पे कर देता है। आई रिपीट, ये कस्टमर से कलेक्ट करके किसको पे करता है, ये गवर्नमेंट को पे करता है, और गवर्नमेंट को पे करता है, और वो कितना, टेन थाउजेंड। ओके, वो कितना बेटा, टेन थाउजेंड पे कर दिया गवर्नमेंट। अब इसका trading and profit and loss account बनाओ, trading and P and L account बनाओ। तो इसका सेल हुआ, और बेटा इसका सेल कितने से रिकॉर्ड करोगे, टोटल बिल बना एक लाख दस हजार का, हाँ तो टोटल बिल बना एक लाख दस हजार, कितने से रिकॉर्ड करोगे सेल? हाँ, आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो क्या नेट सेल्स है या फिर क्या ग्रॉस सेल्स। नेट से is a standard accounting practice, अरे है ना। तो अब यहां पे एंट्री, जर्नल एंट्री, देखो मैं बहुत बेसिक से लेके जा रहा हूं। जर्नल एंट्री क्या होगी, जर्नल एंट्री होगी, सेल्स की एंट्री क्या होती है, कैश या कस्टमर अकाउंट डेबिट। तो कैश और कस्टमर अकाउंट डेबिट कितना, कितने लाना है उससे, कितने लेना है उससे, एक लाख दस हजार लेना है, वन लाख टेन थाउजेंड लेना है। To sales one lakh, to GST और टैक्स, अरे समझा क्या, टेन थाउजेंड, ठीक है। इसके लेजर बनाओ, लेजर में आपका एक कैश का लेजर बनेगा, कुछ कुछ याद आ रहा है, एक सेल्स का लेजर बनेगा और एक क्या, टैक्स पेबल, टैक्स क्या पेबल। अच्छा टैक्स पेबल क्या डेबिट हुआ क्रेडिट हुआ? हाँ क्रेडिट हुआ ना, तो कस्टमर, अरे ये समझ में आया, कस्टमर अकाउंट कितना, दस हजार। इस, ये समझा क्या? इतना भी नहीं पता तो चुल्लू भर पानी लेके डूब मरना, ठीक है। तो अब ये दस हजार, अब मैंने गवर्नमेंट को पे किया, बताओ गवर्नमेंट को ये देना था मेरे को दस हजार, मेरी लायबिलिटी थी और गवर्नमेंट को दे रहा हूं, तो क्या मेरी एंट्री क्या होगी?
टैक्स पेएबल अकाउंट क्या? डेबिट टू कैश और बैंक। कुछ याद आया ना? तो ये कैश और बैंक में दस हजार खत्म हो जाएगा। इन शॉर्ट आपकी सेल्स रिकॉर्ड होगी एक लाख से और टैक्स की एंट्री बाहर के बाहर खत्म हो जाएगी। बाहर के बाहर समझा क्या आपको? मतलब पेबल एंड कैश खत्म है क्या? वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नहीं आएगी। डन। अब यहां पे सेल्स हमने कितनी रिकॉर्ड कर दिया? सेल्स कितने रिकॉर्ड कर दिया? वन लाख। फिर हमारे ट्रेडिंग एक्सपेंसेस वगैरह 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 वगैरह, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के expenses. After depreciation my net profit is twenty thousand. तो भाई साहब ये ट्वेंटी थाउजेंड पे क्या लगता है? पीजीबीपी अगर ये चैप्टर पढ़ा होगा, पीजीबीपी पढ़ा है क्या? Profit and gains from business और प्रोफेशन। तो आपके बिजनेस का जो नेट प्रॉफिट है उस पे लगता है क्या? Income tax. उस पे लगता है क्या? Income tax. तो भाई साहब अब ये सवाल ये है कि जो, अब देखो मैं आपके सामने एक बहुत बढ़िया सवाल रख रहा हूं, देखता हूं कौन आंसर देगा। जो एक लाख पे मैं ऑलरेडी जीएसटी या जो भी बिजनेस टैक्स है टेन थाउजेंड गवर्नमेंट को पे कर चुका हूं, एक लाख पे दिया ना मैंने, ठीक है बर्डन पास ऑन हुआ होगा पर दिया तो टैक्स मैंने टेन पे, पे कर चुका हूं। अब उसी एक लाख में से बीस हजार का प्रॉफिट हुआ है, उसी एक लाख में से बीस हजार का प्रॉफिट हुआ है, उस पे गवर्नमेंट इनकम टैक्स ले रही है। ये समझा नहीं समझा? तो सर ठीक है, पर फर्स्ट इंस्टेंस में लगता है कि ये डबल टैक्सेशन है, ऑब्जेक्ट अलग हो गए जो भी हो गए, पर फर्स्ट इंस्टेंस में लगता है ये डबल टैक्सेशन है। कैसे डबल टैक्सेशन है? वो एक लाख पे बिजनेस टैक्स दिया, अरे आया ना, बिजनेस टैक्स कहां से आया? गब्बर सिंह वाला एग्जाम्पल कुछ याद आया क्या? वहां से डेवलप हुआ इनडायरेक्ट टैक्स। अब उसी एक लाख का प्रॉफिट बचा, उस प्रॉफिट पे भी हम क्या दे रहे हैं? Income tax. सर ये तो डबल टैक्सेशन हुआ, गवर्नमेंट लूट रही है हमें। ओके, यहां पे भी टैक्स ले रही है, प्रॉफिट पे भी टैक्स ले रही है, ये क्या लगा के रखा गवर्नमेंट में? ये कैसा इश्क है जो डबल डबल होता है? अरे हाँ या ना? सो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं, ये वैसे देखा जाए तो डबल है, पर एक्चुअल में डबल टैक्स नहीं है। दोनों के ऑब्जेक्ट अलग अलग है, दोनों के ऑब्जेक्ट्स अलग। नाउ जो इनडायरेक्ट टैक्स है ये बिजनेस टैक्स है जो ट्रांसफर होता है from one person to another person.
हाँ ना सर, ये बिजनेस टैक्स है, ट्रांसफर होता है, सब आपका सही है, पर हमें तो क्लियर दिख रहा है कि ये डबल टैक्सेशन है। नाउ इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट जो हम लगा रहे हैं, इसका ऑब्जेक्ट अलग है। सर ऑब्जेक्ट अलग है मतलब इनकम टैक्स क्यों लगाया जा रहा है? नाउ यहां पे चाणक्य के जमाने से ये इनकम टैक्स डेवलप हुआ। अब थोड़ा बैकग्राउंड समझ लेते हैं, इनकम टैक्स कैसे डेवलप हुआ, कैसे डेवलप हुआ, कहां कब से नींद ना लाया, <laughs> ठीक है, कैसे डेवलप हुआ। ये देखा जा रहा था कि जो बिजनेसमैन, ध्यान सुनना, जो बिजनेसमैन बिजनेस कर रहा है और बिजनेस टैक्स लगा रहा है, तो वो क्या कर रहा है, बिजनेस टैक्स पास ऑन, मतलब बर्डन उसके ऊपर नहीं आ रहा है, तो बर्डन पब्लिक पे चले गया, आया ना, और वो फिर प्रॉफिट एक्यूमुलेट कर रहा है। तो इकोनॉमी दो क्लास में डिवाइड होने लगी, rich class and poor class. जो रिच क्लास था बिजनेस कर रहा है, प्रॉफिट एक्यूमुलेट करते जा रहा है और टैक्स लगा कि पास ऑन, समझ में आया क्या? और बिजनेस कर रहा है, प्रॉफिट एक्यूमुलेट कर रहा है, तिजोरी में पैसा आ रहा है और टैक्स लगा कि पास ऑन, ये समझ में आया? तो इनके तिजोरियों में पैसा जमा हो रहा है और इकोनॉमी दो पार्ट में डिवाइड हो रही है, रिच और poor class. Rich become more richer and poor become more poor. आज भी देखा जाए तो अंबानी अदानी पूरा इंडिया ले लो, अरे हाँ है ना। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आपके किंगडम में या कंट्री में ये सिचुएशन क्रिएट होती है तो ये बहुत डेंजरस है कंट्री के लिए, बहुत ज्यादा डेंजरस है। कुछ मुट्ठी भर लोगों के हाथ में कंट्रोल जा रहा है, ये समझ में आया क्या? तो फिर सोचा गया कि नहीं, जो पैसा एक्यूमुलेट कर रहा है प्रॉफिट, उसके तिजोरी पे अटैक किया जाए और तिजोरी से पैसा निकाला जाए। इसलिए इनकम टैक्स को तिजोरी टैक्स भी कहते हैं। अरे है ना, तिजोरी से पैसा निकाला जाए मतलब सर तिजोरी मैंने तो लॉक लगाया हुआ है, नालायक रुक जाओ <laughs> अब इतना लिटिल मत जाना। अब कि हाँ गवर्नमेंट सीधा तुमने जो कमाया उससे दो और तुम ये बर्डन पास ऑन नहीं कर सकते। ओके, तुम्हारे इनकम में से चाहिए। क्यों गवर्नमेंट हमारे इनकम में से ले रही है? क्योंकि government is going to balance the economy. इसलिए अगर आप इनकम टैक्स के स्लैब देखते हो तो 10% और तिजोरी में पैसा आया 20% और पैसा आया 30%, प्लस सेस वगैरह मिला के 42%। अरे आया ना, जैसा जैसा पैसा बढ़ेगा गवर्नमेंट तिजोरी से पैसा निकालेगी। अब जो पैसा कमा रहा है वो परेशान है, वो कह रहा है कि ये तो अनड्यू हार्डशिप है, मेहनत मैं कर रहा हूं, चिल्ला मैं रहा हूं, ठीक है, समझा मैं रहा हूं, ओके, और जो मैं कमा रहा हूं उसमें से सीधा गवर्नमेंट पैसा ले रही है। अरे आया ना, और सीधा, और burden not transferable, income tax का बर्डन ट्रांसफर नहीं होता है। समझ लो आज मेरे वाइफ को जो है पता चल गया बैच है, ओके, और आज बैच जो है पैसा मैंने कमा लिया, ओके, समझ लो पांच लाख रुपए कमाया, <laughs> ठीक है, समझ लो क्या पांच लाख रुपए कमाया, और <clears throat> मैं घर पे लेके गया और मेरे वाइफ ने कहा ओजी सुनते हो, अब ओजी ओजी का जमाना क्या रहा, विशु, <laughs> ठीक है, जैसे <laughs> आप अगर मेरा नाम देखते हो विशाल, ये मेरा नाम है और मेरे वाइफ का नाम है, तो, तो जहां तक आप देखते हो तो हमारा इशू विशु चलते रहता है। तो इशू ये है <laughs> तो यार, ओके, तो इशू ये है, ध्यान से सुनो, कि मैं घर पे गया, आज बैच का पैसा पांच लाख रुपए लेके गया। मेरे वाइफ ने कहा, ओके समझ लो, हाँ मेरे वाइफ ने कहा कि हाँ विशु, आ, मुझे ना शॉपिंग के लिए पचास हजार चाहिए। मैं पचास हजार, ओके शॉपिंग के लिए, बस नहीं बोलना, वो भी शादी के पंद्रह साल बाद बिल्कुल नहीं है, <laughs> स्टार्टिंग में ओके है। तो अब यहाँ पे पचास हजार, हाँ चाहिए वो पचास हजार। फिर मैंने ज्यादा बहस नहीं किया, वैसे आदत लग गई, मैं ज्यादा बहस नहीं करता। मैंने कहा चलो ठीक है, ओके पचास हजार दिए। पर मैंने क्या किया, मैंने ऐसा किया कि तुझे पचास हजार चाहिए, उसने कहा हाँ। तो मैंने यहाँ का देख, ये पांच लाख रुपए मैं उसको समझा रहा हूँ, and she is interior decorator, मैं उसको समझा रहा हूँ देख पांच लाख है, पांच लाख में से दस परसेंट टैक्स लग जाएगा, इनकम टैक्स, इनकम टैक्स लगेगा ना मुझे, तो इनकम टैक्स बचा कितना, चार पचास। तो तू अगर पचास मांग रही है तो मैं इनकम टैक्स का भी बर्डन पास ऑन करूंगा, मतलब फोर्टी फाइव दूंगा। सुनने में भी अजीब लगता है, ठीक है, सुनने में भी अजीब लगता है, मैं फोर्टी फाइव दूंगा। अरे उसने कहा मुझे पचास चाहिए, no income tax burden pass on, okay. तो उसने कहा ये ऋतिक स्टाइल बंद करो, पास ऑन। समझ में आया क्या? तो यहां पे ओके, नहीं नहीं नहीं, ऐसा समझ कि तुझे पचास मिल गया। अरे क्या समझे पचास मिल गए यार, जिसके साथ इनकम शेयर कर रहा हूं, इमेजिन करो इनकम टैक्स का बर्डन, इमेजिनेशन, इनकम टैक्स का बर्डन पास ऑन होता तो कैसे होता? अरे समझ में आया ना? इमेजिन कैसे होता बर्डन पास ऑन, कि मैं वाइफ को पास ऑन कर रहा हूं, समझ के पचास मिल गए, दे रहा हूं पैंतालीस हाथ में, अरे आया ना। फिर वो मेरे बच्चे आ गए, सर, सर नहीं, <laughs> ओके पापा यहाँ पे स्कूल की फीस देना है, और कितनी फीस है? पचास हजार, तो मैंने दिया पैंतालीस, फोर्टी फाइव थाउजेंड दिया, और मैंने कहा दे दो उसको फीस। अरे पर पापा पचास देना है। स्कूल में टीचर को बोलना बर्डन पास ऑन। अरे समझ में आया क्या? बर्डन पास ऑन। फिर मेरे पेरेंट्स है, बेटा बीस हजार रुपये चाहिए, मैंने एटीन दिया और मैंने क्या बर्डन पास ऑन। पता चला कि मैं घर के बाहर खड़ा हूं और सब बोलते बर्डन। तो हेलो, तो इन शॉर्ट इनकम टैक्स का बर्डन पास ऑन नहीं होता जिसके साथ हम शेयर करते हैं, क्योंकि वो तिजोरी टैक्स है और वो तिजोरी पे गवर्नमेंट ने अटैक किया हुआ है, क्योंकि don't allow anybody to accumulate the income, it is dangerous situation for a country. Tax लगाओ और पब्लिक में लाओ और इकोनॉमी को बैलेंस करो। हाँ, आपको थोड़ा दिक्कत जाता है कि कमा मैं रहा हूं, मेहनत मैं कर रहा हूं और गवर्नमेंट सीधा सीधा चालीस परसेंट ले रही है, थोड़ा दुख होता है, पर कंट्री के लिए जरूरी है। और फिर इसमें आप आनाकानी करते हो पेमेंट के लिए, तो तब आता है फिर पिक्चर में टीडीएस टीसीएस। अरे है ना कि बेटा एक काम कर, इसके जेब में आने के बाद ये आनाकानी करेगा, अरे है ना, पहले ही काट ले, पहले ही काट ले, क्योंकि ये बोलेगा मेहनत मैंने की, सब कुछ मैंने किया, अरे और काट दिया, अरे है ना। तो ऐसे केस में <laughs> जहां तक देखा जाए, साइलेंट प्लीज, तो ऐसे केस में दोनों का ऑब्जेक्ट अलग है, दोनों यहाँ पे डबल टैक्सेशन नहीं है। ये पहले दिन ही समझ लो, मुझे बाद में क्वेश्चन मत पूछना। आपके क्वेश्चन बार बार ऐसे आएंगे कि सर इनकम टैक्स में तो ऐसा देखा था, पहले मैं दो खींच के दूंगा, इनकम टैक्स अलग, जीएसटी अलग। ये समझ में आया क्या? तो अब ऐसे केस में जहां तक देखा जाए जीएसटी बिजनेस टैक्स है, बिजनेस पे लग रहा है, बर्डन क्या पास ऑन होगा, entire burden is on ultimate consumer. और दूसरा ओके इनकम टैक्स तिजोरी टैक्स है, तो इसलिए हम कहते हैं कि income tax is on income earning activity. समझ में आया क्या? Income tax is on income earning activity and okay indirect tax is on good services because it is a business tax. कहां से जन्मा? गब्बर सिंह। अरे याद है ना, ये बिजनेस टैक्स है, कोई भी बर्डन पास ऑन करेगा। ये समझा या नहीं समझा? दूसरा, यहां पे एक किसी ने कहा कि यहां पे इनकम टैक्स जो है payable by person concern, yes, जिसने कमाया वही देगा, वो बर्डन पास ऑन नहीं कर सकता। But indirect tax payable by one person, come on, payable by one person and transferable to another person, वो शिफ्ट हो जाता है इनवॉइस में। पता है आपने भी यहाँ पे गवर्नमेंट के रेवेन्यू में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया और सुबह से करते हो आप, हर दिन सुबह उठते ही गवर्नमेंट के रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन करते हो। सर कैसे? सुबह गए, सुबह गए, चाय पिया, चाय के साथ बिस्किट लिया, biscuit MRP inclusive of GST, अरे है ना। फिर ब्रेकफास्ट किया, ब्रेकफास्ट में समझ लो अगर पो, नहीं नहीं पोहा वहां से लिया जिसका टर्नओवर 20 लाख के ऊपर है, क्योंकि 20 लाख से नीचे एग्जम्पशन है, तो उससे पोहा खरीदा, जीएसटी। सीसीडी से गए, कॉफी पी, क्या जीएसटी। फिर क्लास में आए, जीएसटी। फिर खाना खाने गए, जीएसटी। फिर ऑटो में बैठे, जीएसटी। <laughs> हाँ वही होटल में। सो, ऐसे केस में इन शॉर्ट आप पे बर्डन हर वक्त पास ऑन हो रहा है। जब जब भी कोई बिजनेस एक्टिविटी आप खरीद रहे हो, गुड्स की है या सर्विस की, आप गवर्नमेंट के रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट कर रहे हो, पर आप जो कंट्रीब्यूट कर रहे हो वो डायरेक्टली नहीं कर रहे हो। ये समझा क्या? आप क्या इनडायरेक्टली कर रहे हो, मतलब कि अल्टीमेटली पैसा इसने दिया जीएसटी का, पर इसने डायरेक्ट गवर्नमेंट को नहीं दिया, इसने जो है इनडायरेक्टली दिया। अरे समझाया ही नहीं समझा? इनडायरेक्टली दिया। तो burden is transferable to the consumer. I hope you understood. यहां तक सबको क्लियर? डन। अब देखो यहां पे एक एग्जाम्पल नेक्स्ट पेज पे आते हो तो मैंने लिखा, यस बेटा जो ऑनलाइन कनेक्टेड है सबको क्लियर है, यस और नो? जो ऐप में कनेक्टेड है सबको क्लियर है? हाँ। अब एग्जाम्पल लेते हैं मिस्टर ए, देखो नेक्स्ट पेज पे एग्जाम्पल लेते हैं Mister A sold the goods, Mister A sold the goods to Mister B for rupees 1 lakh. Sales tax is payable on such goods 10%. Determine the total price charged by Mr. A to B. So look, total price कितनी होगी? देखो, देखो वहां पे determination of total price, determination of total price, वहां पे मैंने स्पेस दिया है क्या? नहीं नहीं, प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए आपको नोटबुक यूज करना पड़ेगा। तो अभी जो आपके पास नोटबुक है उसमें सॉल्व करो, और, और नोटबुक में आपको एग्जाम्पल नंबर देना है, एग्जाम्पल नंबर देना है, पेज नंबर देना है, ठीक है, क्रॉस रेफरेंस देना है आपको। और इतना क्रॉस रेफरेंस दो कि यहां पे भी आप नोटबुक का रेफरेंस नंबर दो, समझ में आया ना? तो बाद में आपको ट्रेस करने आसान होगा। तो यहां लिखो, नोटबुक में लिखो, Determination of, determination of total price charge, determination of total price charge by Mr. A to Mr. B. Hmm, proper लिखना, particulars, amount in rupees, amount in rupees, particulars में price of the goods कितना है आपका 1 लाख, और उसके ऊपर सेल्स टैक्स। अभी मैं जीएसटी पिक्चर में नहीं ला रहा हूँ, ठीक है, मैं धीरे धीरे पिक्चर में लाऊँगा जीएसटी को, अभी तो बस बिजनेस टैक्स समझ लो, यस और नो। तो sales tax at the rate 10% कितना हुआ 10, तो आपकी टोटल प्राइस 1,10,000, आपकी टोटल प्राइस 1,10,000, ठीक है, ये आपकी टोटल प्राइस हो गई। अब नीचे एक एग्जाम्पल दिया है सर, ये, ये बताइए ये इनडायरेक्ट टैक्स जो है ये चेन में कैसे चलता है? जैसे मैन्युफैक्चरर ने गुड्स बनाया और मैन्युफैक्चरर ने गुड्स किसको दिया? डिस्ट्रीब्यूटर। डिस्ट्रीब्यूटर ने किसको बेचा? होलसेलर। होलसेलर ने रिटेलर और रिटेलर ने अल्टीमेट कस्टमर को। पहले मेरे साथ लिखो और फिर मैं आपको ये चेन पूरी एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है ना। आगे बढ़ने के पहले एक पॉइंट समझ लो, कोई भी इकोनॉमिकल लॉ में, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इकोनॉमिकल लॉ में आपका टैक्स कलेक्शन एंड ऑपरेशन की तीन स्टेजेस होती है। पहला होता है लेवी, दूसरा होता है असेसमेंट, दूसरा होता है असेसमेंट, एक मिनट बाद में लिखना है, अभी मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं सिर्फ। दूसरा होता है असेसमेंट और तीसरा होता है आपका क्या, कलेक्शन। कलेक्शन किसी को रफ में डायरी में लिखना तो लिख सकते हैं, आगे नोट्स में आएगा। लेवी, असेसमेंट एंड क्या, कलेक्शन। लेवी मतलब creation of, creation of charge, assessment मतलब क्वांटिफिकेशन, क्वांटिफिकेशन ऑफ चार्ज, और कलेक्शन मतलब रिकवरी, कलेक्शन मतलब रिकवरी।
सर आप क्यों पढ़ा रहे हो ये बताता हूं। तो कोई भी इकोनॉमिकल लॉ में यहां पे तीन स्टेजेस होती है। Okay, creation of charge, quantification of charge and जैसे आपने इनकम टैक्स पढ़ा, इनकम टैक्स में पहले आपने ये समझा कि लेवी किस पे है, लायबिलिटी किसके ऊपर है। आपने सेक्शन टू में इनकम की डेफिनेशन पढ़ी और लेवी इज ऑन किसके ऊपर है, income, and income broadly classified into five heads. बताओ कौन सी five heads? Salary, house property, PGBP, capital gain and etcetera. हाँ, तो वहां लेवी इनकम पे है। पहले आपने ये समझा कि लायबिलिटी कब आती है, दूसरा फिर आपने क्वांटिफिकेशन किया, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम, फिर आपने कंप्यूटेशन किया, और थर्ड जो भी टैक्स कंप्यूट किया वो आपने क्या पे किया, पे किया। तो हर एक्ट में कोई ऐसे इवेंट होते हैं जिसके ऊपर टैक्स है। इनकम टैक्स का इवेंट पर्सन नहीं है। इनकम टैक्स, ये बहुत ध्यान से सुनना सभी ने, सभी ने जो ऑनलाइन कनेक्टेड हो भी ध्यान दो। इनकम टैक्स का इवेंट पर्सन नहीं है, इनकम टैक्स का इवेंट है इनकम अर्न, और जो बंदे ने इस इवेंट को टच किया करंट लगा। नहीं समझा, नहीं समझा। अगर बच्चा है दो साल का, उसकी कोई इनकम नहीं पर पर्सन है, अरे है ना, तो उसके ऊपर इनकम टैक्स लगाओगे आप? सर वो क्लबिंग वगैरह वो कुछ कमाता होगा तो नहीं कमा रहा है तो उसके ऊपर लगाओगे आप टैक्स? क्यों नहीं, क्यों नहीं लगाओगे? वो भी तो पर्सन है। मेन इवेंट है इनकम अर्न, और जो बच्चा, बूढ़ा, ओके, या इंसान जो एडल्ट है वो ये इवेंट को टच करेगा, करंट लगेगा। नहीं समझ। फिर वो इनकम सैलरी हो, हाउस प्रॉपर्टी हो, पीजीबीपी हो, या फिर, तो मुझे बताओ इनकम टैक्स पर्सन पे है या इवेंट्स पे है? कौन से इवेंट्स पे है? इनकम ऑन इवेंट पे। अरे है ना, कोई अस्सी साल का एजेड बंदा है, जाके एवरेस्ट पे बैठा है, ओके, कोई पैसा नहीं कमा रहा है, तो उससे कौन टैक्स मांगेगा? क्यों? क्योंकि उसने इनकम अर्न ये इवेंट को टच ही नहीं किया। ये समझ में आया? इंडिया में फिलहाल तो टैक्स पर्सन पे नहीं है जैसे चाइना में है। चाइना में है कि दो से ज्यादा बर्थ हुआ पे टैक्स। अरे है ना, इंडिया में तो भगवान की देन है। ये समझा क्या? तो income tax not on person, income tax is on income earn, और जो जो इनकम अर्न करेगा उसको टैक्स आएगा। चलिए सर आप ये क्यों पढ़ा रहे हो? वैसे ही मुझे यहां आपको पढ़ाना है। जैसे जीएसटी आने के पहले sales tax is on sale transaction. India में जो जो भी सेल करेगा उसके ऊपर क्या लगेगा? Sales tax. आज जीएसटी जो जो भी सप्लाई करेगा, सप्लाई मतलब आगे बढ़ेंगे, उसके ऊपर क्या लगेगा? जीएसटी। सर ठीक है, समझा। तो इवेंट क्या है? इवेंट है sale, supply, whatever it may be. अरे ये समझा ही नहीं। उस इवेंट को जिसने टच किया गया। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक, एक मैन्युफैक्चरर है, मैं अभी देखो बंदा एक ही है पर इतने इवेंट्स को टच कर रहा है ना। इसने रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया इंडिया में, ओके, जैसे ही इंपोर्ट किया रॉ मटेरियल, एक इवेंट को टच किया, बताओ कौन से इवेंट को टच किया? इंपोर्ट, क्या लग जाएगी? Custom duty. अरे आया ना, क्या लग जाएगा? कस्टम ड्यूटी लग। फिर वो रॉ मटेरियल लाया, रॉ मटेरियल से उसने फिनिश गुड्स बनाया और वो सप्लाई किया, सप्लाई पे अब सप्लाई किया तो एक और इवेंट को टच किया, क्या? जीएसटी। फिर ये जो सप्लाई किया उससे इनकम कमाया, उससे क्या कमाया? इनकम। इनकम इवेंट को टच किया, इनकम टैक्स। फिर अपने गुड्स की वो सर्विस दे रहा है तो फिर से जीएसटी। मतलब पर्सन एक, इवेंट्स जहां जहां वो टच करेगा वहां करंट लगेगा। टैक्स से रिलेटेड बात कर रहा हूं नालायक हो। हाँ ये समझ में आया ना, वहां वहां ये करंट लगेगा। तो इ-, मतलब मेरा ये कहना क्या है, मेरा आपको ये कहना है, सुनो मैं क्यों पढ़ा रहा हूं ये सब चीजें, मुझे ये एग्जाम्पल में पढ़ाना है। मैन्युफैक्चरर ने सेल किया डिस्ट्रीब्यूटर को, उसने सेल को टच किया, टैक्स। फिर डिस्ट्रीब्यूटर ने होलसेलर को सेल किया, फिर से सेल को टच हुआ, टैक्स। समझा नहीं समझा? होलसेलर ने क्या रिटेलर को सेल किया, फिर से सेल इवेंट को टच हुआ, टैक्स। और यहां पे रिटेलर से कस्टमर तक जा रहा है, फिर से सेल इवेंट को टच हो रहा है, टैक्स। सो मतलब सर इतने बार सबको टैक्स देना पड़ता है। हाँ, अरे sir but no but shut, only cut to cut. Sir मैं इसका मतलब ये समझ ले कि भाई, अ, क्या हम ऐसा नहीं कर सकते कि सिर्फ मैन्युफैक्चरर टैक्स दे रहा बाकी कोई नहीं ले रहे। हम्म। जब जब भी जो जो भी सेल को टच करेगा टैक्स आएगा, जब जब भी जो जो भी सप्लाई को टच करेगा जीएसटी आएगा। मतलब सर हर स्टेज पे टैक्स लगेगा। हाँ, इसको मल्टी स्टेज टैक्स कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? हाँ, ये सिंगल पॉइंट टैक्स नहीं है, मल्टी स्टेज टैक्स है। आई होप यू अंडरस्टूड। तो ऐसे केस में चलो आप टैक्स लगाते हैं, ये लॉजिक समझा क्या? मैं कोई भी चीज ना इतनी बेसिक से लेके जाऊंगा ना कि आपके दिमाग में घुसा दूंगा चीज कि वो बनी कैसे। बस मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि आप मुझे कोऑपरेट करो।
प्रॉमिस? चलो, तो अब यहाँ पे मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर ने डिस्ट्रीब्यूटर को सेल किया, अभी जीएसटी नहीं, अभी सेल्स टैक्स लगाते हैं, फिर जीएसटी लाएंगे पिक्चर में, ठीक है। तो इसने सेल किया, वैल्यू है एक लाख रुपए, लिखो वैल्यू, वैल्यू एक लाख रुपए, तो उसके ऊपर सेल्स टैक्स कितना, assume rate ten percent, assume rate ten percent, ठीक है। तो कितना है बेटा, टेन थाउजेंड। अच्छा मुझे बताओ, मैन्युफैक्चरर ने दस हजार का बर्डन पास ऑन किया, किसको पास ऑन किया? अच्छा गवर्नमेंट को ये दस हजार कौन पे करेगा? अभी क्लियर हो जाना, हाँ, अभी क्लियर हो जाना, ध्यान रख के, नींद आ रही होगी दो मिनट चिमटा लो अपने आप को, ये समझा क्या? अभी क्लियर हो जाओ। तो गवर्नमेंट को कौन देगा ये दस हजार? मैन्युफैक्चरर देगा, एंड बर्डन पास ऑन, दस हजार पे करेगा और ये बर्डन पास ऑन करेगा, टोटल एक लाख क्या दस हजार। ये बताओ इसकी परचेस कॉस्ट कितनी हुई? एक दस हुई। क्या मैं इसकी परचेस कॉस्ट बोल सकता हूं? अब इसका वैल्यू एडिशन, वहां लिखो इसका वैल्यू एडिशन, ये कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझ लो। वैल्यू एडिशन मतलब समझ लो इसका वैल्यू एडिशन बीस हजार रुपए है इंक्लूडिंग प्रॉफिट, ठीक है। किसी को लिखना होगा तो वैल्यू एडिशन उसमें उसके खर्चे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डिस्ट्रीब्यूटर भी सैलरी दे रहा है, अरे है ना, स्टेशनरी एक्सपेंसेस कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी कर रहा है बिजनेस करने के लिए, उसके खर्चे है, रेंट भी दे रहा है, प्लस उसका प्रॉफिट। पर यूनिट निकाला जाए तो पर यूनिट उसका आ रहा है प्रॉफिट मिलाकर कितना, ट्वेंटी थाउजेंड। तो इसके आगे मैं अगर वर्ड यूज करूं वैल्यू एडिशन, मतलब, मतलब एक्सपेंसेस प्लस प्रॉफिट। बोलो एक बार मेरे साथ फिर से बोलो, वैल्यू एडिशन मतलब एक्सपेंसेस प्लस प्रॉफिट। ये समझ में आया ना, उसके जो एक्सपेंसेस है। अब मुझे बताओ उसने एक लाख दस हजार का खरीदा, अरे यस और नो, उसमें बीस हजार का वैल्यू एडिशन कर दिया, तो आगे जब वो बेचेगा, ये बोलो जब वो सेल करेगा आगे इंक्लूडिंग प्रॉफिट बीस हजार है, तो कितने में सेल करेगा? हाँ, वन लाख थर्टी थाउजेंड। तो वैल्यू क्या होगी? वन लाख थर्टी थाउजेंड। पर, पर उसने सेल इवेंट को टच किया, सेल इवेंट को टच किया कि उसको भी करंट लगा, तो फिर से उसके ऊपर क्या लग जाएगा? Sales tax at the rate क्या लिखते जाओ, कितना आ रहा है? Thirteen thousand. Total one lakh 43,000। यस और नो? ठीक है। अब ये 1,43,000 परचेस कॉस्ट फॉर होलसेलर, अरे यस और नो, इसका वैल्यू एडिशन ले लो, इसका वैल्यू एडिशन ले लो। साउंड क्लियर आ रहा है ना सभी को? साउंड क्लियर है ना? ये बुक में ही लिखना है हमारे, जो रेगुलर बुक है, हाँ डायग्राम पे ही लिखना है। <clears throat> हाँ, अब देखो यहाँ पे इसका वैल्यू एडिशन लेते हैं थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड। तो बताओ जब ये आगे सेल करेगा तो कितने में सेल करेगा? हाँ, वन लाख सेवेंटी, तो लिखते जाओ वन लाख क्या सेवेंटी थ्री थाउजेंड। उसके ऊपर क्या लगाएगा? Sales tax at the rate 10%, कितना आ रहा है? 17,300। ठीक है, तो टोटल वन लाख, हाँ 1,90,300। क्या ये परचेस कॉस्ट रिटेलर के लिए हो गई? हाँ, <clears throat> रिटेलर को सेल किया, अल्टीमेट कस्टमर, ये कस्टमर अब अल्टीमेट है, जिसने मोबाइल खरीदा है, टीवी खरीदा है, मतलब आप पूरी चेन से आ रहा है, मैन्युफैक्चरर से डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर और अल्टीमेट कस्टमर, मतलब आप, आप मोबाइल खरीद रहे हो, टीवी खरीद रहे हो, जो भी है, उसकी परचेस कॉस्ट कितनी है? 1,90,000 क्या 300, प्लस इसका वैल्यू एडिशन ले लेते हैं, इसका वैल्यू एडिशन ले लेते हैं, और ये वैल्यू एडिशन समझ लो यहाँ पे 40,000, तो ये कितना आ रहा है? 190, 233, 300, उस 230, 230, 300, ठीक है, और उसके ऊपर सेल्स टैक्स। ये मैं जो भी राइटिंग नोट्स है वो राइटिंग नोट्स मैं शेयर कर दूंगा, आपके लॉगिन में हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएगी, तो जिसके पास नोट्स नहीं भी होगी तो वो बाद में भी इसको कवर कर सकता है। ठीक है, जितना भी मैं स्क्रीन पे लिखूंगा चार्ट्स वगैरह जो इंपॉर्टेंट है सब मैं हैंड रिटर्न आपके लॉगिन में शेयर कर दूंगा। डन, ठीक है। तो इसके ऊपर सेल्स टैक्स कितना, तो कितना आया? हाँ एक मिनट, तो सेल्स टैक्स कितना आ रहा है? 23030, ठीक है। टोटल प्राइस 253, 330। अगर आप केयरफुली देखोगे तो दो चीजें आपको आइडेंटिफाई होगी। बताओ कौन सी दो चीजें? हर स्टेज पे सेल्स टैक्स लग रहा है। अब मुझे बताओ हर स्टेज पे तो ये जो लास्ट प्राइस है, क्या ये जो लास्ट प्राइस है 2,30,300, अरे हाँ है ना, टू थर्टी थ्री थ्री हंड्रेड, क्या उसमें पहले वाले का सेल्स टैक्स इंक्लूडेड है, उसके पहले का इंक्लूडेड है, उसके पहले का इंक्लूडेड है? Entire burden pass on to ultimate consumer. नहीं समझा आप? Entire burden is pass on to ultimate consumer. जब तक बिजनेस चेन चालू है तब तक आगे बढ़ेगा, ये समझा नहीं समझा? और पूरा बर्डन अल्टीमेट कंज्यूमर पे जा रहा है, जितने भी पूरे चेन में टैक्स लगा। This is a feature of indirect tax. दूसरा आपका एक सवाल आएगा और वो ये आएगा कि सर आपको नहीं लगता है यहाँ cascading effect, tax on tax हो रहा है? हाँ या ना? नहीं लगता टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है? कैसे टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है बताओ, <clears throat> कैसे हो रहा है? ये 1,30,000 में ये एक दस लाख, एक लाख दस हजार इंक्लूडेड है, आया ना? और वो 130 पे टैक्स लगा दिया, मतलब टैक्स ऑन टैक्स। अब आपका जो आगे 173 है उसमें तो दो टैक्सेस इंक्लूडेड है। बताओ कौन से दो टैक्सेस इंक्लूडेड है? ये प्लस वो, और उस पे टैक्स लगा दिया, फिर से आता है टैक्स ऑन टैक्स। इसको हम कहते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट। क्या कहते हैं? स्पेलिंग लिखूंगा, वेट करना। ओके, कैस्केडिंग इफेक्ट। और ये और आगे बढ़ रहा है, मतलब ये टैक्स ऑन टैक्स लगते जा रहा है और ये इंडिया में हो रहा था, ये इंडिया में हो रहा था, पर फिर जन्म हुआ जीएसटी का और जीएसटी के भगवान आए। अरे हाँ, नहीं नहीं, मैं नहीं, नहीं, जीएसटी, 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 ओके, जीएसटी। और उसने ऐसा कुछ कमाल दिखाया कि ये जो बिजनेस वालों को डबल टैक्सेशन लग रहा है, जन्म हुआ आईटीसी का। आईटीसी मतलब इनपुट टैक्स क्रेडिट का। सर ये कैसे चलता है क्रेडिट वगैरह, देखेंगे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। यहां रुक जाओ, यहां रुक जाओ, यहां रुक जाओ। ओके, आ गया रवि सर, रवि सर को बुलाओ। सो दोस्तों, I want to welcome Ravi Tawari sir. हाँ,
Hello hello hello.
Yes, so so let's, uh, have a big apologize for Ravi sir. So big apologize for Ravi sir. Wait, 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 रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, दो मिनट रुक जाओ।
वेट वेट, वहां रुक जाओ, बैठो बैठो।
हेलो हेलो हेलो,
हाँ
खाना खा के जाना। अरे <laughs> गाइज, uh, मैं सुबह देख रहा था, मतलब, uh, इतने बड़े क्लासरूम में इतने सारे बच्चे और ऑनलाइन सो बहुत सारे बच्चे, लेकिन सारे मुश्किलों को क्रॉस करते करते फाइनली आपका जबरदस्त शुरुआत हो ही गया। गाइज, uh, 11:15 से हम लोग ऑडिट शुरू करने वाले हैं। I am very happy to tell you that, uh, I am amongst the rank holder faculties, बहुत कम है। 15 plus experience, I am ex PwC Mumbai office. मैंने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया हुआ है आईडीएफसी म्यूचुअल फंड से, और, uh, मैं फाइनल और इंटर दोनों लेवल को पढ़ा रहा हूँ। आप लोगों को पता होगा ऑलमोस्ट 7 स्टैंडर्ड्स फाइनल लेवल के इंटर लेवल पर आ चुके हैं। तो क्योंकि 15 साल से वहां पे पढ़ा रहा हूं, तो इसलिए बहुत आसान है कि वो स्टैंडर्ड्स यहां पर लेकर जाए। Guys, we are known for our notes. Vishal sir, मैं आपको बता दूं, 2012 में मैं मिला था उनसे, और सर ने, मैंने गाइडेंस लिया था सर से, और तब मैंने मेरे नोट्स बदले थे। तब सर ने बोला था, रवि तू पुणे आ जा। तो और फिर बोला सर नहीं, अभी नागपुर मैं एकदम पीक पे चल रहा हूँ सर, कैसे आऊँ मैं? तो मेरे को सर टॉन बोलते थे, अच्छा तेरे को बीवी से बहुत प्यार है, तेरे को आना नहीं है। But finally it happened that in Covid मैं जुड़ा we smart से, और, uh, पिछले ऑलमोस्ट वन एंड हाफ ईयर मैं बैचेस ले रहा हूँ। एक जो बच्चों के मन में डाउट था वो मैं क्लियर कर रहा हूँ। पहले ऐसा होता था कि मैं दो लोकेशन मैनेज करता था, नागपुर एंड पुणे, दोनों लोकेशन में पढ़ाता था। बट देन आई रियलाइज्ड कि अगर पूरी तरीके से सेटिस्फाई करना है बच्चों को तो एक ही लोकेशन पॉसिबल है। हाँ, सेटिस्फाई सर, मैं आपका लेक्चर देख रहा था पहले वर्ड से।
बिगाड़ दिया, बिगाड़ दिया सब। <laughs>
तो सेटिस्फाई करने के लिए now I am a full time Pune resident with my family, और यहीं पे रह के पूरे आपके मैं क्लासेस कराऊंगा। किसी भी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज इसमें अब नहीं होता है। आपको हर लेक्चर का ऑडियो रिवीजन मिलता है, पूरे इंडिया में अपन देते हैं। आपको अभी सैंपल बुक मिलेगी, मैं आपको बोलूंगा जरूर सैंपल बुक, सैंपल नोट्स आपको ऑडिट के मिलेंगे, आप जरूर कंपेयर करिएगा। उसके जो चार्ट्स है, उसके जो शॉर्टकट्स है, पूरे इंडिया में ऐसी आपको किताब मिलने वाली नहीं है। मेरे साथ में दो स्टूडेंट्स हैं हमारे, दिल्ली से आई है, अ, Lavi, she has scored 81 in audit.
81, 81 in audit is like 95 of accounts और कॉस्टिंग। लवी हैज कम और हमारे साथ में अर्नव है and he is the recent, उसका भी रिजल्ट आना बाकी है। गाइज मैं आपको बताऊं कितने लोग डायरेक्ट एंट्री से, डायरेक्ट एंट्री वाले कभी-कभी खुद को थोड़ा कम समझते, थोड़ा कॉम्प्लेक्स आता है। यस नो? मैं आपको बता दूं, Lavi Gupta scored 81 and she is from direct entry. She is from direct entry. और मैं ऑनलाइन वालों को बताना चाहता हूं, Arnav is from Mumbai.
बोला ना
Arnav is from Mumbai. उसने पूरी क्लासेस, पूरी ग्रुप टू, पूरी ग्रुप वन, ग्रुप टू वी स्मार्ट से की है और मुझे पूरी उम्मीद है बोथ ग्रुप तो क्लियर करेगा और सब अच्छा रहा तो रैंक भी ठोकेगा। तो ऑनलाइन वालों आप भी खुद को कम ना समझे और आप भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
हाँ करने।
गाइज, अ, अभी शुभम सर की क्लास हुई तो भाई वहां पे था बड़ी हो तो कैसा हो, शुभम सर जैसा हो, तो और भैया में भैया, करेक्ट।
अरे नालायक मेरे लिए क्या बोलोगे यार?
<laughs>
हाँ मेरे लिए क्या बोला?
क्या जीएसटी गुरु नहीं, फाउंडर हो तो कैसा हो। Guys, uh, I will not just be audit professor, but I will be a mentor for you guys, not just for the audit subject, लेकिन यहां से बोथ ग्रुप कैसे क्लियर करना है, रैंक कैसे लाना है, इन सब के लिए मैं आपको बता दूं कि क्योंकि मैं सिर्फ ऑडिट पढ़ाता हूं, I don't teach at foundation level, I don't teach any other subject, और मेरी अभी सिर्फ आपकी ये बैच है, तो जो पूरे एफर्ट्स रहेंगे आपके, आपके डाउट्स, आपका गाइडेंस इसी के ऊपर रहेंगे। मैं आपको यही बोलूंगा, बहुत सारे बच्चे रजिस्टर कर चुके हैं और कुछ लोग सोच रहे हैं, attend the first class, the way you will connect and the fun we are going to have, that will be uncomparable. Let me assure, not just in Pune, you will be getting the best experience of India. Okay, Lavi और अर्नव, ओके, अच्छा अर्नव मस्ट बी देयर, अर्नव को बुला लो,
आ जा, आ जा।
माइक माइक हैंडल, अच्छा नहीं सर मैं देता हूं।
मेरा, मेरा वाला। हाँ प्रशांत सर को भी बुला लो। प्रशांत सर
Lavi guys, she scored 81 और वो भी लेटेस्ट एग्जाम्स में। मैं लवी को एंड, uh, ऑडिट के क्लास में हम उनसे और मिलेंगे। तोड़ मालिक, अरे सर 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 शेर आया है भाई, आइए।
सो जोरदार तालियां हो जाए।
मैं आपको बता दूं, लवी, लवी ने भी करेक्ट, लवी ने भी ग्रुप 2 के सब्जेक्ट्स के क्लासेस लिए हुए हैं वी स्मार्ट से। अर्नव ने तो पूरा ग्रुप 1 और ग्रुप 2 किया हुआ है, करेक्ट। मैं क्विकली लवी और अर्नव है, फिर उसके बाद में सर लोगों से हम लोग बात करेंगे। लवी 81 आपने स्कोर किया था और मुझे लगता है रिवीजन कितना भी अच्छा आप पढ़ लो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिवीजन है। आप क्विकली एक दो लाइन में आप बताइए कि रिवीजन के लिए आपने क्या किया था।
Hold like this. Okay, there. Hello everyone. So myself Ravi Gupta. Hello everyone. Am I audible to all? Okay. Myself Ravi.
पांच मिनट, पांच मिनट बेटा, only 5 minute.
Yeah. <laughs> As I told about myself. So recently I qualified May 23 exam and I have scored 81 in audit by direct entry.
Okay, close the door, door close कर दो
So basically when it comes to the question, how to do the revision of audit. Audit is a very vast subject, as you all know. Not only taking the classes is sufficient, you have to take the revision like on continuous basis, right? So for audit, basically you have to revise it, revise it on a daily basis. And what to revise, you have to like, you have your material like Bhaskar and Param and Fadu. So first is like go with the Bhaskar, then Fadu. Daily daily revise करिए, उन charts को देखिए आप क्या linking है, क्या flow है, क्या hierarchy based charts हैं, colorful हैं, so that you keep comfortable with them. And, uh, as soon as you comfortable with Bhaskar and Fadu, go with the Param, solve the questions, and, uh, that's all, you are ready for the audit exam.
मैं जानता हूं she said one thing जो मुझे बहुत अच्छी लगी, रोज खाना खाते वक्त आधा घंटा फाड़ू रिवीजन देखती थी, right from the class till the exams. Okay, I think that was her secret to score super marks. Now Arnav has done full group 2 और हम सब प्रोफेसर को, अमित सर हो कि प्रशांत सर हो, इसका नाम याद है। द काइंड ऑफ एनर्जी, मतलब बंदा मुंबई में बैठता था लेकिन चैट में इतना धमाल मचाता था कि फेस टू फेस वाले बच्चों को पता था अर्नव आया क्या सर ऑनलाइन, आज अर्नव छुट्टी पे लगता है। जितनी बातें और चैट आप नहीं करते उससे ज्यादा अर्नव करता था। अर्नव क्विकली, जो ग्रुप 2 तूने जो मजा लिया और तूने जो परफॉर्म किया उसके बारे में।
Hello everyone, good morning. आ रही है ना आवाज? मस्त है सब?
एकदम एकदम।
<laughs> विशाल सर के क्लास में ऑब्वियसली मस्त हो गए सब।
बेटा चल पार्टी देता हूँ तेरे को। <laughs> हाँ,
सबको लगता है ऑनलाइन बैठ के बोर होता है, क्या इतना स्क्रीन के सामने बैठ के क्या करोगे इतने घंटे।
बट आई रियलाइज्ड कि अगर सर्स के साथ बातें करते रहो, keep, keep connecting with them, online friends बनाओ, you make a good environment online. लोगों को लगता है बोर होता है, बोर होता है, क्या करना है स्क्रीन के सामने बैठ के। अरे यार, बट वो स्क्रीन के सामने बैठ के क्या क्या नहीं हो सकता है यार। खड़ा हूं मैं आज यहाँ पे, अभी एग्जाम दे के आया हूं और इन लोगों ने मुझे बुलाया है। आई हैव कम हियर। मतलब it's a very, it's a very bad myth about online classes कि बोर होता है, ये होता है, वो होता है। But I think if you properly connect with the professors, बात करते रहो, उनकी एडवाइस लेते रहो, भाई ये लोग सीए बन गए हैं।
ये इक्वली फेस टू फेस वालों के लिए भी and equally applicable to face to face. और अर्नव से हम और बात करेंगे ऑडिट के क्लास में। Now Prashant sir, who is going to teach FM, the FM champion.
Good morning friends, जोश में हो?
ये हम, ये हम, ये हम जो है प्रशांत, प्रशांत सर को हम चॉकलेट बॉय कहते हैं।
फर्स्ट डे आपका आज ग्रुप टू का।
हाँ।
तो आई एम श्योर फर्स्ट आपका ओपनिंग सेशन जो हुआ वो तो जीएसटी मतलब विशाल सर के साथ हुआ है। Amazing super start of the day, एकदम फुल ऑफ एनर्जी रहेगा। आप समझ रहे हो क्या? ये देख रहे हो क्या? अब, अ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी रहेगा और, अ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर हम पढ़ेंगे पूरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट कॉन्सेप्चुअली। ये क्या हो गया भाई अचानक से?
नहीं भाई साहब, please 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 सुन लिया देखो प्लीज।
okay okay,
हाँ
मैं समझ गया आपका जोश किस साइड था। तो गाइज, अ, हो गया, बोलू कुछ? तो गाइज, अ, एफएम का क्लास जो है वो आज साढ़े तीन बजे होगा। ओके, एवरी डे साढ़े तीन बजे एफएम का क्लास रहेगा एंड एवरी डे 5:45 तक एफएम रहेगा। उसके बाद एक 15 मिनट्स का ब्रेक रहेगा, फिर एसएम का क्लास रहेगा। ऑफकोर्स आपका अगला क्लास तो ऑडिट का ही है। एंड, uh, एफएम के अंदर अगर आपको ऐसा इच्छा है कुछ कॉन्सेप्चुअली फॉर्मुलेस डिराइव करे, जो आंसर्स आ रहे हैं उसके इंटरप्रिटेशंस करे rather than just mugging up the formulas, तो डेफिनेटली आज साढ़े तीन बजे हम लोग मिल रहे हैं और रोज मिलेंगे आगे साढ़े तीन बजे, ठीक है? तो कैटेगरी ऑफ जोश रोज चाहिए अपने को। तोड़ मालिक,
सो भाई, गुड मॉर्निंग मालिक। Hopefully everybody is doing good. और आशा करता हूं कि आप लोग तोड़ कर रहे होंगे मालिक। तो आपका सुबह तो तोड़ चालू ही है और एंड डे को अंत करने के लिए मां कसम बस, अ, इतना है कि कैसे स्ट्रैटेजीज होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए। ओके, ज-, जैसे प्रशांत सर ने बोला कि पौने छह बजे तक, एग्जैक्टली पौने छह बजे तक, एग्जैक्टली पौने छह बजे सर, पौने छह बजे तक, अ, प्रशांत सर लेंगे और छह बजे से अपन चालू करेंगे स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट, जो आपका बैलेंस 50 मार्क्स का रहेगा। Okay, so end of the day, uh, 6 o'clock we'll start it out and we'll end up at, uh, 7:15 PM. AM नहीं, हाँ नहीं, तो I bet, uh, you will have best 1 hour to end the lectures. तोड़ मालिक, बाकी तो बाकी कहानी लेक्चर में देखते हैं मालिक।
सो हेलो
मैं बस यहाँ आया था आपको ऑल द बेस्ट बोलने। गाइस ग्रुप टू के लिए ऑल द बेस्ट। मेरा गला खराब है, आप सबको पता है। All the very best to everyone, thank you.
So दोस्तों, आ, यहाँ पे जैसे ग्रुप वन में वी स्मार्ट ने आपको बेस्ट क्वालिटी ऑफ teaching दिया फॉर ऑल सब्जेक्ट, तो मैं आपको एश्योर करता हूँ कि ग्रुप टू में भी आप वी स्मार्ट से ये एक्सपेक्ट कर सकते हो।
आवाज नहीं आ रहा है, थोड़ा वॉल्यूम ये नजदीक कर दो, ये ले।
हेलो।
आ, ग्रुप टू में भी सारी हमारी फैकल्टीज आपको बेस्ट क्वालिटी ऑफ teaching देंगे और जिस तरह से आपको ग्रुप वन के सब्जेक्ट क्लास में हुए, इंटरेस्टिंग हुए, उसी तरह से ग्रुप टू के भी सब्जेक्ट आपके इंटरेस्टिंग हो गए। सो ऑल द बेस्ट और अब नेक्स्ट मिलते हैं ऑडिट के लिए। Thank you, thank you so much.